हर मिडिल क्लास इंसान यही चाहता है कि उसकी लाइफ कंफर्टेबल हो। उसकी लाइफ में हर वो चीज़ उसे मिले जो उसके स्टेटस को और उसके कंफर्ट को बढ़ाए। और इसी कंफर्ट को पाने के लिए एक मिडिल क्लास इंसान जॉब करता है। और जब वो इंसान जॉब करने लगता है तो अपने लिए कंफर्ट की चीज़ों को खरीदना शुरू कर देता है, जैसे महँगी महँगी कार, बड़े टीवी, फ्रिज, एसी और आलीशान घर। एक मिडिल क्लास इंसान कंफर्ट की चीज़ों को अपनी सेविंग बचाकर नहीं खरीदता है, क्योंकि इतना पेशेंस उसके अंदर नहीं होता है। मिडिल क्लास इंसान कंफर्ट की चीज़ों को खरीदने के लिए लोन लेता है और हर महीने उस लोन को चुकाने के लिए EMI भरता रहता है। जो इंसान कंफर्टेबल लाइफ को पाने के लिए जॉब कर रहा था, अब वही इंसान EMI चुकाने के लिए जॉब करने लगता है। हर महीने सेविंग करने से पहले ही उसके अकाउंट से EMI कट जाती है और वो दिन रात यही सोचता रहता है कि आखिर उसे इस EMI से कैसे आज़ादी मिले, आखिर उसकी EMI ज़ीरो कैसे हो। नम उस बुक का नाम है zero EMI unlock your freedom और इस बुक को लिखा है रामा पलानीअप्पन ने। Financial Freedom पर आपने बहुत सारी बुक्स पढ़ी होंगी और कई सारी ऑडियो समरी भी होंगी और हर जगह आपको यही बताया जाता है कि पैसे से पैसा कैसे बनाएँ, कैसे सेविंग करें, किस तरह से रिटायरमेंट की प्लानिंग करें और किस तरह से वेल्थी बना जाए। लेकिन ये सब बेकार है जब तक आपकी जेब में एक्चुअल में पैसे नहीं होंगे। इन सब चीजों में इन्वेस्ट करने से पहले आपको पॉकेट में या अपने अकाउंट में पैसे होने भी जरूरी है, यानी आपके पास सेविंग होनी चाहिए। लेकिन इशू ये है कि पैसे सेव करने से पहले ही हमें EMI भरनी पड़ जाती है। कुछ लोगों को ये लगता है कि सेविंग एक एक्सपेंसेस की तरह है, क्योंकि इसे हर महीने हमें अपनी सैलरी से अलग निकाल कर रखना पड़ता है, जबकि सेविंग तो एक इन्वेस्टमेंट की तरह होता है। आपके सेव किए हुए पैसे उस दोस्त की तरह होते हैं जो बुरे वक्त में आपका साथ देते हैं। अपनी सेविंग और एक्सपेंसेस को कैसे मैनेज करना है ये हमें नहीं मालूम होता है। और आज की इस ज़ीरो EMI ऑडियो समरी को सुनकर आपको ये मालूम होगा कि किस तरह से हम सेविंग और एक्सपेंसेस को मैनेज करके हम खुद को डेट के जाल से बचाएँ और इसके अलावा कैसे बैड डेट के कंट्रोल से बचें और खुद फाइनेंस को कंट्रोल करना सीख जाएँ और अपने आप को कैसे फाइनेंशियली फ्री बनाएँ और साथ ही साथ लोन के कितने टाइप्स होते हैं इसके बारे में भी आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ ऐसे बैंकिंग प्रोडक्ट होते हैं जिनकी हमें कोई खास जरूरत नहीं होती है, लेकिन फिर भी हम उस प्रोडक्ट को ले लेते हैं, जैसे क्रेडिट कार्ड। क्या आज की डेट में क्रेडिट कार्ड हमारे लिए जरूरत बन गया या ये सिर्फ एक लाइफस्टाइल प्रोडक्ट है? आखिर हमारी कंट्री में क्रेडिट कार्ड डेट इतना ज्यादा क्यों है और क्रेडिट कार्ड के डेट से हम बाहर कैसे निकले? इन सभी सवालों का जवाब आपको तभी मिल पाएगा जब आप हमारे इस डिस्कशन में जुड़े रहेंगे।
फाइनेंस को लेकर अक्सर कुछ क्वेश्चंस हमारे माइंड में चलते रहते हैं और वो क्वेश्चन क्या होते हैं और उनके आंसर्स क्या हैं और आखिर औरतों का मनी मैनेजमेंट आदमियों से बेहतर क्यों होता है। ये सारे आंसर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे आने वाले एपिसोड्स में। हम सबके ऊपर कोई ना कोई डेट है, चाहे वो लोन हो या फिर किसी से उधार लिया हो। किस तरह से अपने डेट को हम कंट्रोल करें, ये हमें इस ऑडियो समरी को सुनकर ही पता चलेगा। क्या आप चाहते हैं कि आपके ऊपर से लोन का बोझ हटे? क्या आप चाहते हैं कि आप अपनी EMI को कम करें? क्या आप वाकई में लोन लेने से बचना चाहते हैं? क्या आप मनी मैनेजमेंट को सीखना चाहते हैं? और क्या आप खुद को Financial Freedom देना चाहते हैं? अगर इन सब चीजों का जवाब हाँ है तो जुड़िए हमारे साथ इस डिस्कशन में और सुनिए आने वाले एपिसोड्स में, क्योंकि ये सारे जवाब आगे के एपिसोड्स में छुपे हुए हैं। या लोन लिए अमीर बन सकते हैं। जो बेवकूफ होते हैं वो अपनी लग्जरी के लिए लोन लेते हैं और जो अमीर होते हैं वो अपने पैसे से ही पैसा बनाते हैं। देखा जाए तो हमारी कंट्री में ज्यादातर लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं और हमारी कंट्री में शायद ही कोई ऐसी मिडिल क्लास फैमिली होगी जिसने कभी लोन नहीं लिया होगा या जिसने छोटी-छोटी चीजों को EMI पर नहीं लिया होगा। हमें अपनी सोसाइटी में अपना स्टेटस बनाए रखना पड़ता है और हमसे ज्यादा पैसे खर्च ना हो इसका भी डर हमें लगातार रहता है। हम सभी अमीरी और गरीबी के बीच में फंसे रहते हैं और अच्छे फाइनेंशियल मैनेजमेंट को फॉलो करके हम अमीर बन सकते हैं। लेकिन वहीं अगर फाइनेंशियल मैनेजमेंट को सही से फॉलो नहीं किया तो हम गरीब भी बन सकते हैं। अमीरी और गरीबी के बवंडर में फंसे रहने की वजह से ही शायद हमें मिडिल क्लास कहा जाता है। हम में से कई लोग ऐसे होंगे जिनका बचपन अच्छे से नहीं गुजरा होगा, यानी उन्होंने अपने बचपन से ही फाइनेंशियल क्राइसिस देखी होंगी और बचपन में ही शायद उन्हें पैसे की अहमियत के बारे में पता चल गया होगा। और जब वो बड़े होते हैं तो उनकी कोशिश यही रहती है कि अपनी फैमिली को उस फाइनेंशियल क्राइसिस से बाहर निकालें और अपनी फैमिली को वो सारी फैसिलिटी दें जो बचपन में उन्हें नहीं मिली थी। इसके लिए वो अपनी एजुकेशन पर फुल फोकस करते हैं और फिर अर्ली एज में ही जॉब करने लगते हैं। कुछ लोग तो अपनी एजुकेशन के दौरान ही दूसरों को ट्यूशन पढ़ाने लगते हैं और उस ट्यूशन की फीस से ही अपने पर्सनल एक्सपेंसेस को पूरा करते हैं। और वो जब पढ़ाई कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद वो अच्छी जॉब को करने लगते हैं। हम अक्सर सुनते हैं कि अगर आपको Financial Freedom चाहिए तो आपको जॉब छोड़कर बिजनेस करना चाहिए, क्योंकि बिजनेस ही आपको सही मायने में Financial Freedom देता है। क्योंकि जब आप बिजनेस करते हैं तो आपकी अकाउंटेबिलिटी कम होती है, आप हर चीज के खुद ही ओनर होते हैं, आपको किसी चीज की रोक टोक नहीं होती। अपने ऑफिस का टाइम भी आप अपने हिसाब से ही बनाते हैं और बिजनेस का मैनेजमेंट कैसे संभालना है ये सब आपके ही हाथों में रहता है। यानी बिजनेस आपको Financial Freedom के साथ खुद की ओनरशिप भी देता है।
जब हम बिज़नेस के बारे में इतनी सारी खूबियों को सुनते हैं तो हम जॉब को छोड़कर बिज़नेस की तरफ़ ही चले आते हैं और हमें यह लगने लगता है कि बस, अब हमारी Financial Freedom हमसे ज़्यादा दूर नहीं है। अब वो दिन दूर नहीं होगा जब हम अपनी फाइनेंशियल डिजायर को पूरा कर लेंगे। इसका नतीजा यही होता है कि हम अपना एक बिज़नेस स्टार्ट कर लेते हैं। हम ये भी नहीं सोचते कि बिज़नेस करने का हमारे पास कितना एक्सपीरियंस है या हमारी फैमिली या फिर हमारे किसी रिलेटिव्स ने कभी बिज़नेस किया भी है या नहीं, ताकि हम उनके बिज़नेस एक्सपीरियंस से कुछ सीख सकें। हमें तो बस एक ही चीज़ नज़र आती है और वो है हमारी Financial Freedom और कंफर्टेबल लाइफ। हमारे पास जो भी कुछ सेविंग होती है, हम उसे अपने बिज़नेस में लगा देते हैं और कुछ पैसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स से उधार ले लेते हैं और फिर यहीं से बिज़नेस में भी डेट की शुरुआत हो जाती है। खैर, हम बिज़नेस को जैसे तैसे शुरू करते हैं। सिंस हमें बिज़नेस का कोई खास एक्सपीरियंस नहीं रहता है, इसीलिए हमें अपने बिज़नेस को डेवलप करने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। उस बिज़नेस से मिलने वाली इनकम सिर्फ़ इतनी ही रहती है कि हम उस इनकम से ऑफ़िस या गोडाउन का रेंट और यूटिलिटी बिल्स ही पे कर पाते हैं। और अगर स्टाफ है तो स्टाफ की सैलरी ही दे पाते हैं। फिर आप फैमिली का खर्चा और बिज़नेस को स्मूथली रन करने के लिए लोन ले लेते हो। जैसे तैसे करके आपको लोन भी मिल जाता है, लेकिन कुछ ही महीनों बाद आप फिर से फाइनेंशियल क्राइसिस में आ जाते हैं। आप पर डेट का पहाड़ आ जाता है। फिर आप उस लोन को बंद करने के लिए एक और लोन ले लेते हैं और ऐसा करते करते आप डेट के जाल में फंस जाते हैं। जब आप लोन टाइमली पे नहीं कर पाते हैं तो फिर ड्यूज के लिए आपके घर रोज़ाना बैंक और कलेक्शन एजेंसीज वाले आने लगते हैं। ठीक इसी तरह का हाल तब होता है जब हम क्रेडिट कार्ड लेते हैं। पहले क्रेडिट कार्ड अमीर लोगों के पास हुआ करता था, लेकिन धीरे धीरे ट्रेंड चेंज हुआ। क्रेडिट कार्ड कंपनीज़ ने भी अपना मेंटेनेंस और सर्विस चार्ज कम कर लिया था और उन्हें अपने बिज़नेस को एक्सपैंड करना था। और अपने बिज़नेस को एक्सपैंड करने के लिए उनका सबसे अच्छा टारगेट था मिडिल क्लास फैमिली, क्योंकि उन्हें मिडिल क्लास फैमिली की साइकी का पता था। वो जानते थे कि मिडिल क्लास फैमिली अपने स्टेटस सिंबल को मेंटेन करने के लिए कुछ भी कर सकती है। मिडिल क्लास फैमिली हमेशा से अपर क्लास फैमिली की तरह ही बनना चाहती थी और इसीलिए जो upper class family product use करते हैं, वो भी वही यूज़ करना चाहती है, चाहे भले ही वो प्रोडक्ट को लोन पर लेना पड़े। क्रेडिट कार्ड आने से मिडिल क्लास फैमिली के लोगों ने क्रेडिट कार्ड को हाथों हाथ लेने लगे और इसका यूज़ भी जमकर करने लगे और कई लोग तो ज़रूरत पड़ने पर इससे कैश भी निकालने लगे थे। लोग क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल फिजूल की चीज़ों को खरीदने में यूज़ करने लगे थे और वो क्रेडिट कार्ड के थ्रू ऐसी चीज़ें खरीद रहे थे जिसे वो बिना क्रेडिट कार्ड के भी खरीद सकते थे।
क्रेडिट कार्ड को लेकर इन्वेस्टर्स वॉरेन बफे का यह कहना है कि क्रेडिट कार्ड से कभी भी वो चीज़ ना खरीदो जिसे तुम आसानी से अफोर्ड कर सकते हो, क्योंकि क्रेडिट कार्ड में चार्जेस बहुत हाई होते हैं। ऐसे में अगर आप टाइम पर क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं भर पाए तो आपको अफोर्डेबल चीज़ों पर 18 परसेंट से लेकर 20 परसेंट तक इंटरेस्ट भरना पड़ सकता है। और जब लोग क्रेडिट कार्ड के बिल नहीं भर पाते और फिर उन पर इंटरेस्ट चार्जेस लगने लग जाते हैं तो ये चार्जेस कंपाउंड होता जाता है। और फिर क्रेडिट कार्ड का बिल भरने के लिए लोग एक और क्रेडिट कार्ड ले लेते हैं, यानी डेट कंट्रोल करने के लिए डेट की ही मदद ले लेते हैं। ऑथर कहते हैं कि मैं यहाँ पर बिज़नेस और क्रेडिट कार्ड के अगेंस्ट बिल्कुल भी नहीं हूँ, और ना ही मैं आपको यह सजेशन दे रहा हूँ कि आप बिज़नेस ना करें। आप बिल्कुल बिज़नेस करें और क्रेडिट कार्ड का यूज़ करें, लेकिन बिज़नेस शुरू करने से पहले आपको खुद को डेट फ्री करना होगा। क्रेडिट कार्ड का यूज़ तभी करें जब आपको वाकई इसकी ज़रूरत हो, ताकि आप डेट फ्री रह सकें। ऐसा लोगों का मानना है कि Financial Freedom को पाने के लिए आपके पास बहुत सारी वेल्थ होना चाहिए, लेकिन सही मायने में ऐसा नहीं है। Financial Freedom की बात करने से पहले आपको अपने डेट से फ्रीडम चाहिए होती है। डेट एक लीकेज की तरह होता है। जैसे अगर नल में लीकेज हो तो आप कितना भी पैसा भर लें, पानी उसी लीकेज के थ्रू निकलता जाएगा, और जब तक हम उस लीकेज को फिक्स नहीं करेंगे तब तक हम पानी स्टोर भी नहीं कर पाएँगे। ठीक इसी तरह हमें पहले डेट के लीकेज को फिक्स करना होगा। पैसे सेव ना होने के और Financial Freedom हमें नहीं मिलने की यही वजह है। इसीलिए हमें पहले अपनी लाइफ को डेट फ्री करना होगा, तब जाकर कहीं हम फाइनेंशियली फ्री हो पाएँगे। डेट का जिक्र हमने पिछले एपिसोड में किया था। आखिर ये डेट है क्या? इसका सीधा सा जवाब है कि जब आप उस पैसे को खर्च करने लगें जो आपने कभी कमाया ही ना हो, तो आप डेट में हैं। और अगर इसे सिंपल वर्ड्स में कहें तो डेट का मतलब कर्ज, उधार या फिर लोन। अक्सर हम जरूरत पड़ने पर अपने रिलेटिव या फिर अपने दोस्तों से पैसे उधार ले लेते हैं, इस उम्मीद के साथ कि जब हमारे पास पैसे आएँगे तो हम उन्हें लौटा देंगे। लेकिन अगर कभी हमारे पास पैसा आया ही ना और हम उधार लिए पैसों को ना लौटा पाए तो ऐसे केस में हमारे ऊपर डेट बढ़ जाता है। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि पैसे वापस ना कर पाने पर लोग हमें बेइज्जत करने लगते हैं और कभी-कभी हमारे घर आकर भी मांगने लगते हैं। ये हार्श रियलिटी है और इन चीजों को हम बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकते। ये सभी चीजें हमारी सोसाइटी में ही होती हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि हम जिस कंपनी में जॉब कर रहे होते हैं उस कंपनी को अपने बिजनेस में बहुत नुकसान होता है और वो कंपनी बंद होने के कगार पर होती है और हमारे सामने यही टेंशन रहती है कि हमने जो लोन लिया है उसकी EMI कैसे चुकाएँगे। इन सभी चीजों के लिए हम अपने ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी को कोसते रहते हैं।
हमारे अंदर डर और इनसिक्योरिटीज आने लगती हैं, क्योंकि एक बार को दोस्तों और रिलेटिव्स का उधार हम कुछ वक्त की मोहलत लेकर दे सकते हैं, लेकिन बैंक हमें मोहलत नहीं देता है और बैंक से लिए लोन पर हमें इंटरेस्ट देना पड़ता है। इन सब वजहों से हमारे अंदर स्ट्रेस आ जाता है और तरह तरह की बीमारियाँ भी हमें घेरने लगती हैं। इन्हीं सब वजहों की वजह से यह कहा गया है कि डेट इज़ डेंजरस. यहाँ पर आपको बिल्कुल भी डराया नहीं जा रहा है, बस आपको डेट के बारे में डीप अंडरस्टैंडिंग हो यही बताया जा रहा है। अगर आपको EMI भरने का कोई टेंशन ना हो तो आपके अंदर किसी भी तरह का कोई डर नहीं होगा और ना ही किसी तरह की कोई इनसिक्योरिटीज होंगी और ना ही आपको जॉब चले जाने का डर होगा। आपको अक्सर ऐसी न्यूज़ सुनने को मिलती है कि एक फैमिली ने कर्ज में डूबकर जान दे दी। आप इमेजिन करें कि डेट का प्रेशर उस फैमिली पर कितना ज़्यादा हुआ होगा कि जिसकी वजह से उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया। अगर उन्होंने लोन ना लिया होता और उन पर EMI चुकाने का प्रेशर ना होता तो शायद वो ये स्टेप कभी ना लेते। इसी तरह मिस्टर एक्स ने क्रेडिट कार्ड लिया था और जब उसका क्रेडिट कार्ड बिल आता है तो वो सिर्फ़ मिनिमम अमाउंट ही पे करता है और क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग करता ही रहता है। उस शख्स ने ऐसा कई महीनों तक किया। जब भी बिल आए, उसका मिनिमम अमाउंट पे कर देता था। ऐसा करते करते उसके बिल के आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर इंटरेस्ट लगने लगा और लेट फ़ीस भी लगने लगी। फाइनली मिस्टर एक्स को आउटस्टैंडिंग अमाउंट का डबल अमाउंट पे करना पड़ा। अक्सर इसी तरह से एक इंसान डेट ट्रैप में भी फंस जाता है। डेट ट्रैप को इस एग्ज़ाम्पल से समझते हैं। मिस्टर एक्स के फ्रेंड थे मिस्टर वाई। मिस्टर वाई को स्टॉक मार्केट में पैसे इन्वेस्ट करने का बड़ा ही शौक था। हालाँकि ये एक अच्छी चीज़ है और हम सबको स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना ही चाहिए। मिस्टर वाई को शेयर मार्केट की बहुत डीप नॉलेज नहीं थी, लेकिन ट्रेडिंग करते करते उन्हें थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस आ गया था और वो अक्सर स्टॉक खरीदते और फिर प्रॉफिट होते ही उसे बेच देते थे। इस तरह से वो स्टॉक मार्केट के थ्रू अच्छी अर्निंग कर रहे थे। एक दिन उनके किसी खास फ्रेंड ने उन्हें अशोक लेलैंड के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर खरीदने की एडवाइस दी, क्योंकि मार्केट में ऐसी बात चल रही थी कि शायद अशोक लेलैंड के शेयर के प्राइस डबल हो जाएँगे। मिस्टर वाई अपने फ्रेंड की बातों से पूरी तरह से कन्विंस हो गए थे, लेकिन अशोक लेलैंड के शेयर खरीदने के लिए उनके पास ज़रूरी फंड नहीं था। खैर, शेयर खरीदने के लिए मिस्टर वाई ने पाँच लाख का पर्सनल लोन ले लिया था, जिसकी EMI थी इक्यानवे सौ रुपए। मिस्टर वाई को लग रहा था कि अशोक लेलैंड के शेयर को खरीदना प्रॉफिटेबल होगा, इसलिए उसने पूरे पाँच लाख के शेयर खरीद लिए। मिस्टर वाई ने इंटरेस्ट और शेयर से होने वाला प्रॉफिट का पूरा अजम्पशन निकाल लिया था और उनके अजम्पशन के हिसाब से वो प्रॉफिट में थे। लेकिन एक ट्विस्ट आ जाता है। सडनली मार्केट डाउन हो जाती है और सभी कंपनीज़ के शेयर के प्राइस भी बुरी तरह से गिर जाते हैं। मार्केट क्रैश होने की वजह से मिस्टर वाई शेयर भी नहीं बेच सकते थे, क्योंकि इससे उसको लॉस हो जाता और उधर पर्सनल लोन की EMI भी आने लगी थी। एक साल बाद अशोक लेलैंड में इन्वेस्ट किए गए पाँच लाख बचकर सिर्फ़ सत्तर हज़ार रुपए रह जाते हैं।
इधर मिस्टर वाई के लिए EMI पे करना मुश्किल हो जाता है। फाइनली मिस्टर वाई को पाँच लाख के बदले आठ लाख इंटरेस्ट और चार्जेस मिलाकर बैंक को पे करना पड़ा था। अक्सर ये देखा गया है कि कई लोग अपने एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए पर्सनल लोन ले लेते हैं और हमारी कंट्री में कई ऐसे बैंक हैं जो सिर्फ़ 48 घंटों में पर्सनल लोन डिसबर्स कर देते हैं और पर्सनल लोन का इंटरेस्ट भी 14 से 15 परसेंट होता है। जब आप लोन लेते हैं तो लोन का सबसे क्रूशल पार्ट होता है इंटरेस्ट। बैंक अक्सर इंटरेस्ट पर ही ज़ोर देती है, क्योंकि बैंक की अर्निंग इंटरेस्ट से ही होती है। और जब आप क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं पे कर पाते तो बैंक आप पर इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट ही लगाई जाती है। अक्सर लोग यही कहते हैं कि इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए डेट ज़रूरी है, यानी लोन का लेना ज़रूरी है। लेकिन देखा जाए तो लोन से इकोनॉमी ग्रो नहीं करती, बल्कि कंजम्पशन से इकोनॉमी ग्रो करती है। कंजम्पशन से पैसा एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है। एग्ज़ाम्पल के तौर पर, ग्रोसरी स्टोर से मैंने घर की जरूरतों के लिए सामान लिया और सामान लेकर पैसे ग्रोसरी स्टोर के ओनर को दे दिए और फिर उसी पैसे से ग्रोसरी स्टोर्स के ओनर ने अपने लिए कोई और सामान मंगा लिया। यानी यहाँ पर पैसों का कंजम्पशन हुआ और इसी तरह से इकोनॉमी भी ग्रो करती जाती है। सिंपल सी बात यही है कि डेट डेंजरस होता है और हम कब इसके ट्रैप में फंसते चले जाते हैं, हमें अंदाज़ा भी नहीं लगता है। इसके लिए जितना हो सके लोन से बचें। अगर कोई चीज़ बुरी है तो उसकी कुछ ना कुछ अच्छाई भी होगी। अगर हम ये कहते हैं कि लोन लेना डेंजरस है तो कभी-कभी लोन की वजह से हमारी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है। कुछ ऐसे लोन हैं जो हमारी परेशानियों को कम भी करते हैं और अगर हम वो लोन ना लें तो शायद हमारा काम ना चले। डेट अच्छा भी है और बुरा भी है। आपको एक घर खरीदना है अपने लिए और आज के इस दौर में आप सेविंग करके अपने लिए घर बिल्कुल भी नहीं खरीद सकते, क्योंकि घर खरीदना बहुत ही महँगा टास्क हो गया है। अगर आप किसी चीज़ के लिए लोन ले रहे हैं और उस चीज़ की वैल्यू फ्यूचर में बढ़ती जाएगी तो वो लोन या वो डेट आपके लिए गुड डेट है। एग्ज़ाम्पल के तौर पर हाउसिंग लोन। एक घर को खरीदने के लिए आपको लाखों रुपयों की ज़रूरत पड़ती है और आज की डेट में इतना कैश इन हैंड अपने पास कोई रखता ही नहीं है। ऐसे में घर लेने की ऑब्वियस चॉइस होती है हाउसिंग लोन। बैंक जब आपको लोन अमाउंट देगा तो उसमें इंटरेस्ट चार्जेस भी लगाएगा और आपके घर की जो टोटल कॉस्ट होगी उसमें लोन अमाउंट प्लस इंटरेस्ट भी जोड़ा जाएगा। घर की जो वैल्यू है वो हर एक दो साल में बढ़ती जाएगी और जब तक आप अपने लोन को चुका लेंगे तब तक आपके घर की वैल्यू आपके लोन अमाउंट से कहीं ज़्यादा हो जाएगी। इसीलिए हाउसिंग लोन लेकर आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी। गुड डेट की लिस्ट में नंबर दो पर है बिज़नेस लोन। बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए या फिर आगे बढ़ाने के लिए हमें बिज़नेस लोन की ज़रूरत पड़ती है।
और बिजनेस करने का यही ऑब्जेक्टिव होता है कि बिजनेस में हमने जितना भी अमाउंट इन्वेस्ट किया है, उस इन्वेस्टेड अमाउंट के रिटर्न में हम प्रॉफिट कमाएं, यानी पैसे से पैसा बनाएं। बिजनेस लोन लेकर जो बैंक आपसे इंटरेस्ट लेगा, आप प्रॉफिट से कुछ अमाउंट निकालकर उस इंटरेस्ट को पे कर सकते हैं। जब आपका बिजनेस सेटल हो जाएगा और स्मूथली रन करने लगेगा तो आपके बिजनेस की वैल्यू भी बढ़ जाएगी। और आपकी बिजनेस की वैल्यू जब आपका बिजनेस लोन खत्म हो जाएगा तो आपके लोन अमाउंट से कहीं ज्यादा हो जाएगी। यानी अगर आपने 10 लाख का लोन लिया है तो बिजनेस की वैल्यू बढ़कर 15 लाख हो जाएगी। लेकिन इसमें सिर्फ एक ही इशू है, आपने जो भी बिजनेस शुरू किया है और अगर वो बिजनेस कहीं सही नहीं चल पाया तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए आप जो बिजनेस स्टार्ट करें उसे सोच समझ कर करें और फिर तभी बिजनेस लोन लें। एजुकेशनल लोन गुड डेट की लिस्ट में थर्ड नंबर पर आता है। हम एजुकेशन पर पैसा खर्च करने को एक्सपेंस नहीं मान सकते, क्योंकि एजुकेशन से हमें ही फायदा होता है। हम पढ़ लिख कर इस काबिल बनते हैं कि हम फ्यूचर में पैसा कमा सकें। इसीलिए एजुकेशनल लोन गुड डेट की कैटेगरी में आता है। ज्यादातर educational loan high value professional courses के लिए ही लिया जाता है, जैसे MBA, BTech, MTech, BE etcetera. और इन सब कोर्सेज के रिटर्न भी अच्छे ही मिलते हैं। इन प्रोफेशनल कोर्सेज को करके जॉब अपॉर्चुनिटी भी अच्छी मिलती है और सैलरी भी अच्छी मिलती है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए मुझे आईआईएम से एमबीए करना है और उसके लिए मुझे 30 लाख की फीस भी भरनी है, तो मैं एजुकेशनल लोन लेकर वो फीस भर दूंगा और जब अपनी एमबीए की पढ़ाई पूरी कर लूंगा तो मुझे जॉब भी अच्छी जगह मिल जाएगी। यानी मेरा एजुकेशनल लोन लेना वर्थ होगा। गुड डेट के बाद अब हम बात करेंगे बैड डेट की। अगर आप उन चीजों के लिए लोन लेते हैं जिन चीजों की फ्यूचर में वैल्यू ना बढ़े, तो वो लोन या डेट बैड डेट कहलाता है। बैड डेट की लिस्ट में सबसे पहला आता है कंज्यूमर लोन या होम अप्लायंसेज लोन। जब हम घर की कॉमन चीजों के लिए लोन लेते हैं जैसे टीवी, फ्रिज, एसी, तो ये लोन बैड डेट की कैटेगरी में आता है, क्योंकि इन आइटम की वैल्यू टाइम के साथ डिप्रीशिएट हो जाती है, यानी कि कम हो जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने अपने घर के लिए पंद्रह हजार रुपए में एक फ्रिज खरीदा और इस फ्रिज को अगर मैं एक महीने बाद बेचने जाऊं और अगर इस फ्रिज को मैं एक महीने बाद बेचने जाऊं तो मुझे इसके पंद्रह हजार नहीं मिलेंगे, मुझे पंद्रह हजार से कम ही मिलेंगे, क्योंकि अप्लायंसेस की वैल्यू टाइम के साथ डिप्रीशिएट होती है। इसीलिए आपको होम अप्लायंसेस पर लोन लेने से बचना चाहिए। इसकी जगह आप सेविंग करके होम अप्लायंसेस को परचेज करें। अक्सर लोग ये कहते हैं कि अगर कोई चीज जीरो परसेंट ई पर मिल रही है या फिर बिना इंटरेस्ट के मिल रही है तो ऐसी चीजों को खरीदने में क्या ही नुकसान है। लेकिन यहां पर समझने की बात यह है कि जब इस तरह के ऑफर दिए जाते हैं जहां पर जीरो इंटरेस्ट या जीरो परसेंट ई हो, वहां पर लोग ऐसी चीजों को खरीदने लगते हैं जिसकी एक्चुअल में उनको नीड नहीं होती।
अगर उनके पास कैश हो तो वो कभी भी उन चीज़ों को खरीदे ना। लेकिन जब वो ज़ीरो परसेंट ऑफ़र देखते हैं तो उनके मन में यही आता है कि अभी इस पर्टिकुलर चीज़ को परचेज कर लिया जाए, बाद में इसकी पेमेंट की जाएगी। ऐसा करके हम अपने अंदर गलत आदत डालते हैं। हम कहीं ना कहीं अपने आप को लोन लेने के लिए मेंटली प्रिपेयर करते हैं। आज हम ज़ीरो परसेंट ई या नो इंटरेस्ट पर खरीदते हैं, कल को हमारी ये आदत बन जाने पर हम चीज़ों को इंटरेस्ट पर खरीदने लगेंगे। वैसे आरबीआई ने ज़ीरो EMI 2013 में बंद कर दिया था, लेकिन फिर भी इस स्कीम को लोग नाम बदलकर चला रहे हैं। बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की अर्निंग ही इंटरेस्ट से होती है। बैंक को अगर इंटरेस्ट ना मिले तो बैंक बंद ही हो जाए। इसीलिए बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कैसे भी करके इंटरेस्ट के थ्रू ही पैसा कमाने की सोचती हैं। हालाँकि कभी कभी वो इंटरेस्ट के नाम को चेंज भी कर देती हैं, लेकिन उस इंटरेस्ट के इफ़ेक्ट को चेंज नहीं कर पाती हैं। खैर, बैड डेट की लिस्ट में दूसरे नंबर पर आता है मोबाइल फ़ोन के लिए लोन। जी हाँ, आज के इस टेक्नोलॉजी के दौर में लोग मोबाइल फ़ोन को भी लोन पर ही ले लेते हैं। हर दिन मोबाइल फ़ोन के नए नए मॉडल आते रहते हैं और कुछ लोगों को अपनी लाइफस्टाइल और स्टेटस को भी मेंटेन करना होता है। उसके लिए वो महँगे मोबाइल फोनों को खरीदने से भी नहीं कतराते। भले ही उनके पास मोबाइल फ़ोन को खरीदने के पैसे ना हो, लेकिन अपने स्टेटस सिंबल को मेंटेन करने के लिए वो लोन या EMI पर मोबाइल फ़ोन खरीद लेते हैं। जितना ज़्यादा महँगा फ़ोन, उतने ही ज़्यादा उसमें फीचर्स हैं, लेकिन रियलिटी में हम उतने फीचर्स का कभी यूज़ नहीं करते। इसलिए इतने महँगे मोबाइल फ़ोन लेने का कोई मतलब नहीं है। और इसके अलावा मोबाइल फ़ोन की वैल्यू भी डिप्रिशिएट होती जाती है। अगर आपने लोन लेकर पचास हज़ार का कोई मोबाइल लिया है और अगर आप उसे एक साल बाद बेचने जाएँगे तो शायद उसे बेचने पर आपको पैंतालीस हज़ार रुपए मिले, यानी सीधा सीधा आपको पाँच हज़ार का नुकसान। इसीलिए लोन पर मोबाइल लेने से बचें। बैड डेट की लिस्ट में आखिरी है कार लोन। कार लोन भी बैड डेट में ही आता है। हमें लगता है कि कार लेकर हम अपना एसेट बना रहे हैं, लेकिन ये एसेट नहीं बल्कि कार हमारे ऊपर एक लाइबिलिटी है। मान लीजिए कि आपने पाँच लाख का लोन लेकर एक कार खरीदी और उस लोन पर इंटरेस्ट है 9.25 परसेंट और उसका टेन्योर है पाँच साल का, तो उस हिसाब से आपकी कार 8,108 रुपए पर मंथ की EMI बनाती है। और जब पाँच साल बाद ये लोन खत्म होगा तब आप पाँच लाख की जगह बैंक को छह लाख अस्सी हज़ार रुपए दे चुके होंगे। अब यहाँ पर दो चीज़ें नोटिस करने लायक है। पहली ये कि आपने अपनी कार के लिए एक लाख अस्सी हज़ार रुपए ज़्यादा दिए, यानी आपकी कार की वैल्यू का पैंतीस परसेंट आपने ज़्यादा पे किया। और दूसरी बात नोटिस करने लायक ये कि अब आप पाँच से छह साल बाद जब कार बेचने जाएँगे तो आपको छह लाख अस्सी हज़ार से कम में बेचना पड़ेगा, यानी मे बी आपकी कार की वैल्यू पाँच से छह साल बाद सिर्फ़ दो या तीन लाख ही होगी, यानी ओवरऑल आप लॉस में ही होंगे। हालाँकि इस बात से हम डिनाई नहीं कर सकते कि कार हमारी आज सबसे बड़ी जरूरतों में से एक बन चुकी है।
अगर आप अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए कार लेना चाहते हैं तो आप सेकेंड हैंड कार खरीदें। आप हमेशा गुड डेट और बैड डेट को लेकर अवेयर रहेंगे। ये ध्यान रखें कि लोन लेने पर जिस चीज की वैल्यू फ्यूचर में बढ़ती जाएगी वो गुड डेट है और जिस चीज की वैल्यू फ्यूचर में डिप्रिशिएट होती जाएगी वो बैड डेट है। जब आप इसके बारे में अवेयर रहेंगे तो आप खुद को EMI के ट्रैप से बचा पाएंगे। लोन्स हम सबने कभी ना कभी लिया ही है, चाहे वो छोटा हो या फिर बड़ा, और हम सब चाहते हैं कि जो भी लोन हमने लिया है वो जल्दी से जल्दी खत्म हो। किसी चीज को रिड्यूस करने से पहले हमें उस चीज के बारे में जानना होगा। इसीलिए हमें सबसे पहले ये जानना होगा कि सबसे पॉपुलर लोन्स कौन-कौन से हैं जिन्हें एक मिडिल क्लास फैमिली लेती है। इस एपिसोड में हम ये पॉपुलर लोन के बारे में डिस्कस करेंगे और उन लोन्स के नेचर, हिस्ट्री और ड्रॉबैक के बारे में भी डिस्कशन करेंगे। जो पहला पॉपुलर लोन है वो है हाउसिंग लोन। घर हमारी बेसिक नीड्स में से एक है और हर इंसान को रहने के लिए घर चाहिए होता है। मिडिल क्लास फैमिली के लिए अपना घर होना एक सपने के जैसा होता है और इस सपने को पूरा करने के लिए middle class family housing loan लेती है और ये लोन हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा पॉपुलर है। ऑलमोस्ट सभी salaried पर्सन का हाउसिंग लोन चल रहा होगा और सभी लोग हैवी EMI पे भी कर रहे होंगे, चाहे सभी लोग उस EMI को पे करना अफोर्ड कर पा रहे हों या नहीं। हमारी सोसाइटी में लोगों ने एक सोशल प्रेशर बना दिया है कि आपका अपना घर होना ही चाहिए और ये सोशल प्रेशर कई जनरेशन से चलता आ रहा है और इसीलिए जब हमारी जॉब लगती है तो हमारे पेरेंट्स भी हमारे ऊपर अपना घर लेने का सोशल प्रेशर डालते हैं और इसी वजह से हम सही से सेविंग कर भी नहीं पाते हैं कि अपना खुद का घर बनाने या खरीदने के लिए हम हाउसिंग लोन ले लेते हैं। देखा जाए तो अपना खुद का घर होना अच्छी बात है और हर इंसान चाहता है कि उसका खुद का घर हो जहां पर वो बिना किसी परेशानी के रह सके। लेकिन एक रिसर्च में पाया गया है कि जो लोग रेंटेड हाउस में रहते हैं वो लोग ज्यादा खुश रहते हैं। हैप्पीनेस एक मेंटल स्टेटस है। खुद का घर होना खुशी तो देता है, खासतौर पर जब वो घर आपने अपने सामने बैठकर बनाया हो। लेकिन आजकल मोस्टली अपार्टमेंट या फ्लैट होते हैं जहां ना आपका फ्लोर होता है और ना ही आपकी छत होती है, बस उसमें रहने के लिए थोड़ी सी जगह होती है। लेकिन जब आप उस अपार्टमेंट या फ्लैट को लोन पर लेते हैं तो वो खुशी तब तक एंजॉय नहीं कर पाते जब तक आप उस हाउसिंग लोन की EMI ना चुका दें। अब हमारी ये आदत हो चुकी है कि हम बना बनाया घर लेते हैं, क्योंकि इस तेजी से चलने वाले दौर में अब किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो अपने घर को सामने बैठकर बनवाए। जो लोग अपने घर को सामने बैठकर बनवाते हैं उनके अंदर अपना घर बनाने का अलग ही सेटिस्फैक्शन होता है। वो घर की चीजों से अपनी इमोशंस को जोड़ लेते हैं और जो बना बनाया घर लेते हैं उनके इमोशन अपने घर से उस तरह से नहीं जुड़ पाते हैं।
इसीलिए जब नया घर लेते हैं तो वो खुश और सेटिस्फाई तो बहुत होते हैं, लेकिन ये खुशी और सेटिस्फैक्शन ज़्यादा दिन तक नहीं रहती है। क्या आपको मालूम है कि आज से 40 या 50 साल पहले हमारी कंट्री में लोग अपने लिए घर कैसे खरीदते थे? चलिए, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करते हैं। हाउसिंग लोन की शुरुआत आज से लगभग 50 साल पहले हुई थी। आज से 50 साल पहले हमारी कंट्री में हाउसिंग लोन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। उस वक्त लोगों की मेंटालिटी थी कि अपने पैसे को सेव करके ही लोग अपने लिए घर खरीदते हैं। लोग अपने पीएफ की सेविंग और रिटायर बेनिफिट्स की मदद से अपने लिए घर बनाते थे। लेकिन आज की जनरेशन जॉब लगते ही लोन पर घर खरीदने लगती है। खैर, पहले ज़्यादा बैंक भी नहीं थे जो हाउसिंग लोन दे, और अब इतने सारे बैंक हो गए हैं जो हाउसिंग लोन अलग अलग रेट ऑफ़ इंटरेस्ट पर देते हैं। आखिर ये 40 साल में ऐसा क्या बदल गया जो अब बिना लोन के लोग घर नहीं खरीद पा रहे हैं? मेनली इसके चार रीजन है। पहला है फ्री इकोनॉमी यानी ग्लोबलाइजेशन। जब उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार ग्लोबलाइजेशन मार्केट में पहली बार आया था, उस वक्त के कई सारे बैंक्स हाउसिंग लोन के सेगमेंट में आ गए थे और सभी बैंक होम लोन पर अट्रैक्टिव ऑफर्स भी देने लग गए थे। आईसीआईसीआई बैंक ने तो ईयर 2000 में फ्लोटिंग रेट का भी कॉन्सेप्ट निकाला था, जो उस वक्त बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हिट हुआ था। फ्लोटिंग रेट मतलब एडजस्टेबल रेट या फिर वेरिएबल रेट। उसके बाद अपनी कंट्री का सबसे बड़ा बैंक एसबीआई भी हाउसिंग लोन के मार्केट में आ गया था। हालाँकि एसबीआई हाउसिंग लोन के मार्केट में काफ़ी लेट आया था, लेकिन इसने टीजर रेट पर लोगों को लोन देना शुरू कर दिया था। टीजर रेट पर एसबीआई ने लोगों को पहले साल 8 परसेंट का रेट ऑफ़ इंटरेस्ट लगाया और बाकी दो साल के लिए 9 परसेंट रेट ऑफ़ इंटरेस्ट लगाया। दूसरा रीजन है S A R F A E S I act 2002 Securitization and Reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest Act, यानी S A R F A E S I act के आने से बैंक को ये राइट्स मिल गया था कि वो किस तरह से लोन डिफॉल्टर से डील करे और इस एक्ट से पहले डिफॉल्टर से निपटने के लिए बैंक के पास कोई भी स्ट्रॉन्ग मैकेनिज्म या एक्ट नहीं था। तीसरा रीजन है इंटरेस्ट रेट। शुरू शुरू में हाउसिंग लोन पर इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा था, लगभग चौदह परसेंट के आसपास। फिर बाद में आरबीआई ने सभी बैंक्स को ये रिलैक्सेशन दे दिया था कि वो हाउसिंग लोन पर अपने इंटरेस्ट को फिक्स कर सकते हैं। इसके बाद तो सभी बैंक्स ने अपने इंटरेस्ट रेट को फिक्स करने की होड़ सी लगा ली और फिर इसी वजह से हाउसिंग लोन पर इंटरेस्ट कम होने लगा। चौथा रीजन है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया। जी हाँ, हाउसिंग लोन को पॉपुलर करने में गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया का भी कंट्रीब्यूशन रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट ने हाउसिंग लोन लेने वाले गवर्नमेंट ने हाउसिंग लोन लेने वाले के लिए इनकम टैक्स में छूट दे दी थी, जिसकी वजह से लोग लोन पर ही घर बनाने और खरीदने लगे थे। इन्हीं चार रीजंस की वजह से हाउसिंग लोन लोगों के बीच में ज़्यादा पॉपुलर हो गया था।
कुछ सालों से क्रेडिट कार्ड की मार्केट बहुत तेज़ी से फैल रही है और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनके पास एक से ज़्यादा क्रेडिट कार्ड है। मई 2019 के एक डेटा के अकॉर्डिंग इंडिया में लगभग पाँच करोड़ लोग क्रेडिट कार्ड के एक्टिव यूज़र्स हैं। इंडिया में सबसे पहले क्रेडिट कार्ड 1980 में लॉन्च हुआ था और ये क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था सेंट्रल बैंक ऑफ़ इंडिया ने। फिर 1981 में आंध्रा बैंक ने भी खुद का क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया था। जो दूसरा पॉपुलर और अटैचेबल लोन है, वो है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड भी लोन की ही कैटेगरी में आता है। क्रेडिट कार्ड में आप पहले बाय करते हैं, फिर बाद में पे करते हैं और अगर आप टाइमली पे नहीं कर पाते हैं तो आप पर हैवी पेनल्टी और इंटरेस्ट लगने लगता है। क्रेडिट कार्ड बैंक का सबसे ज़्यादा प्रॉफिट देने वाला प्रोडक्ट है। इसीलिए आप भी देखते होंगे कि किस तरह से बैंक भी आपको अग्रेसिवली क्रेडिट कार्ड परचेज खरीदने के लिए पुश करता रहता है और क्रेडिट कार्ड के थ्रू मल्टीपल तरीके से बैंक पैसा भी कमाती है। पहला है फ़ीस। क्रेडिट कार्ड पर बैंक आपसे कई तरह की फ़ीस लेता है, जैसे membership fees, over limit fees, transaction fees, bank transfer fees और लेट पेमेंट फ़ीस। कुछ ऐसे बैंक हैं जो अपने क्रेडिट कार्ड पर फ्री मेंबरशिप देते हैं, लेकिन वो फ्री मेंबरशिप की जगह एनुअल सब्सक्रिप्शन फ़ीस लेते हैं। ओवर लिमिट फ़ीस आप पर तभी लगती है जब आपका यूजेज लिमिट से एक्सीड कर जाए और आप पर ट्रांजैक्शन चार्जेस तब लगते हैं जब आप डिफरेंट करेंसी से ट्रांजैक्शन करें, यानी कोई चीज़ अगर आप डॉलर में परचेज करें तब आप पर ट्रांजैक्शन चार्जेस लगाए जाते हैं और कुछ banks utility bills credit cards के थ्रू पे करने पर भी ट्रांजैक्शन फ़ीस लेते हैं। और जब आप अपने आउटस्टैंडिंग बैलेंस को एक क्रेडिट कार्ड से दूसरे क्रेडिट कार्ड में ट्रांसफ़र करते हैं तो आप पर बैंक ट्रांसफ़र फ़ीस चार्ज करता है। लेट फ़ी बैंक आपसे तब चार्ज करता है जब आप ड्यू डेट पर क्रेडिट कार्ड पेमेंट नहीं कर पाते हैं। दूसरा रीजन है इंटरेस्ट। अगर आप क्रेडिट कार्ड के बिल को ड्यू डेट तक पे नहीं कर पाए तो आपके आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर बैंक इंटरेस्ट लगाने लगता है। On an average credit card पर बैंक या कंपनीज़ अमाउंट पर जो एनुअल इंटरेस्ट लगाती है, वो 36 परसेंट से लेकर 48 परसेंट तक वेरी करता है। यानी लेट पेमेंट करने पर आपके आउटस्टैंडिंग अमाउंट पर 36 से लेकर 48 परसेंट तक एनुअल इंटरेस्ट लग सकता है। और इसी वजह से एक कॉमन मैन के लिए क्रेडिट कार्ड एक बहुत ही ज़्यादा महँगा प्रोडक्ट है और वहीं बैंक के लिए ये प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है और प्रॉफिटेबल है। क्रेडिट कार्ड दो धारी तलवार की तरह अगर आप इसे समझदारी से यूज़ करेंगे तो आपको ये काफ़ी बेनिफिट्स देगा और अगर आप इसे सही से नहीं यूज़ करेंगे तो आप चार्जेस और इंटरेस्ट के जाल में फंसते जाएँगे। एक सर्वे की माने तो लगभग पैंसठ परसेंट से ज़्यादा लोग एक साथ दो क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं और ये कंसर्न वाली बात है क्योंकि क्रेडिट कार्ड एक बहुत बड़ा डेट है। अगर आप चाहते हैं कि आप क्रेडिट कार्ड के इंटरेस्ट और चार्जेस के जाल में ना फंसे तो आपको पाँच गोल्डन रूल्स ज़रूर फॉलो करने होंगे। पहला गोल्डन रूल है always pay the dues full.
जब आपके पास क्रेडिट कार्ड आता है तो आप अलग ही तरह के बिहेव करने लग जाते हैं और आप ऐसी चीज़ों को खरीदने लगते हैं जिसे आप नॉर्मली अफोर्ड नहीं कर पाते। और ऐसा लोग इसीलिए करते हैं क्योंकि उन्हें यह फैसिलिटी मिलती है कि वो उस हाईली एक्सपेंसिव चीज़ के लिए बाद में पे कर सकते हैं। लेकिन हमें ऐसा करने से बचना चाहिए। जब भी आपको क्रेडिट कार्ड का बिल रिसीव हो, आप उस बिल के पूरे अमाउंट को बिल डेट पर पे करने की कोशिश करें और जितना हो सके पूरा ही पेमेंट करने की कोशिश करें। कुछ लोग सिर्फ़ मिनिमम अमाउंट ही पे करते हैं और ये एक ट्रैप होता है इंटरेस्ट और चार्जेस लेने का। इसीलिए मिनिमम अमाउंट ड्यू रखा जाता है ताकि आप इसमें ट्रैप हो जाएँ। इसीलिए यही बेहतर है कि फुल पेमेंट करें। दूसरा गोल्डन रूल है keep track of your credit expenses. ये बहुत ज़रूरी है कि आपने क्रेडिट कार्ड से जो भी खर्च किया है उसका एक रिकॉर्ड रखें। ज़्यादातर लोग अपने खर्च का कोई भी रिकॉर्ड नहीं रखते और वो यहीं पर गलती कर जाते हैं। जब आप अपने क्रेडिट कार्ड के खर्चों का रिकॉर्ड रखते हैं तो आपको ये आइडिया लग जाता है कि आपने किन किन चीज़ों को खरीदने में क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल किया है। और आप इससे यह भी एनालाइज कर सकते हैं कि फ्यूचर में किन किन चीज़ों को आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू नहीं खरीदना चाहते हैं। तीसरा गोल्डन रूल है read the monthly statement carefully. जब भी आपको क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट मिले तो सबसे पहले आप उसे ध्यान से पढ़ें और आपने जो अपना एक्सपेंसेस बनाया है उसे क्रेडिट कार्ड के स्टेटमेंट से क्रॉस वेरीफाई कर लें ताकि कहीं ऐसा ना हो कि आपने अपने एक्सपेंस शीट में कोई चीज मिस कर दी हो या कहीं ऐसा ना हो कि क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में कोई गलती ना हो। अगर क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट में कोई गलती हो तो आप उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट को रेगुलरली चेक करके आपके अंदर एक्सपेंस मॉनिटरिंग की भी आदत आ जाएगी। चौथा गोल्डन रूल है do not withdraw cash from credit card. कुछ लोगों को क्रेडिट कार्ड के बारे में पूरी तरह से पता ही नहीं होता, लेकिन वो फिर भी क्रेडिट कार्ड को ले लेते हैं और क्रेडिट कार्ड को लेकर सबसे बड़ी गलती वो ये करते हैं कि क्रेडिट कार्ड से ही वो कैश विड्रॉ कर लेते हैं। हमेशा ध्यान रखें कि क्रेडिट कार्ड से कभी भी, चाहे आपको कितनी भी जरूरत क्यों ना हो, कैश विड्रॉ बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि कैश विड्रॉ पर बैंक आपसे ढाई परसेंट से लेकर तीन परसेंट तक का ट्रांजैक्शन चार्ज लेगा। ढाई से तीन परसेंट चार्जेस देने से बेहतर यही है कि क्रेडिट कार्ड से आप कैश विड्रॉ ना करें। पांचवां गोल्डन रूल है do not take another loan to repay the credit card debt. अक्सर जब लोग टाइमली क्रेडिट कार्ड का बिल नहीं भर पाते हैं और उन पर जब इंटरेस्ट और चार्जेस लगाए जाते हैं तो आउटस्टैंडिंग अमाउंट बढ़ता ही जाता है और उस आउटस्टैंडिंग अमाउंट को पे करने के लिए लोन ले लेते हैं। और ये वही हाल होता है जिसे हम कहते हैं आसमान से गिरे खजूर में अटके, यानी एक डेट को खत्म करने के लिए दूसरा डेट अपने ऊपर ले लिया। इससे कोई फायदा नहीं होता, बल्कि आप डेट ट्रैप में ही फंसते जाते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड का बिल पे नहीं कर पा रहे हैं तो आप लोन बिल्कुल भी ना लें। भले ही उसे पे करने के लिए आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली से पैसा मांग लें, लेकिन लोन हर हाल में अवॉइड करिएगा।
अगर आप इन पाँच गोल्डन रूल्स को सही से फॉलो करेंगे तो यकीन मानिए, क्रेडिट कार्ड को यूज़ करने में आपको कभी भी कोई इशू नहीं आएगा। आप क्रेडिट कार्ड को सुकून से यूज़ कर पाएँगे। एक टाइम ऐसा भी था जब हमारी कंट्री में सभी के घर में साइकिल हुआ करती थी। लोग अपनी साइकिल का बड़ा ही ध्यान रखते थे और अपनी साइकिल को प्रॉपर मेंटेन करके रखते थे। साइकिल उस टाइम का ट्रांसपोर्ट मीडियम हुआ करता था। बच्चे आगे छोटी सी सीट लगाकर बैठ जाते थे और घर की फीमेल साइकिल के पीछे वाली सीट पर बैठ जाती थी। फिर उसके बाद आया मोटरसाइकिल का दौर और धीरे धीरे हर घर में मोटरसाइकिल भी होने लगी थी और इसी दौरान ऑटो लोन भी मार्केट में आ चुका था। 1990 ग्लोबलाइजेशन का दौर था और सब लोगों की इनकम लेवल भी बढ़ गई थी और लोग ज़्यादा पैसे कमाने लग गए थे और ज़्यादा पैसे कमाकर लोग ज़्यादा खर्च भी करने लगे थे। जो प्रोडक्ट कभी लग्जरी कैटेगरी में आता था, वो प्रोडक्ट अब ज़रूरत बनने लगा था। कार जो कभी लग्जरी प्रोडक्ट में आती थी, अब वो पूरी तरह से ज़रूरत बन गई थी। आज के दौर में लगभग आपको हर घर में एक कार ज़रूर मिल जाएगी और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनके पास एक से ज़्यादा कार है। कई लोग ऐसे भी हैं जिनके पास कार खड़ी करने की जगह भी नहीं है। उन्होंने भी ट्रेंड को फॉलो करते हुए कार खरीद ली थी। अक्सर लोगों को यह नहीं मालूम होता कि असली खर्च तो कार खरीदने के बाद ही होता है। लोगों को यह लगता है कि कार एक एसेट है, पर एक्चुअल में ये एक लाइबिलिटी है। आपको इसमें हर रोज पेट्रोल भरवाना पड़ता है, हर दो से तीन महीने बाद सर्विसिंग करवानी पड़ती है। इसके अलावा कई छोटे छोटे खर्चे भी होते हैं इसमें। कार लोन की अगर हम बात करें तो इंडिया में कार लोन का बिज़नेस हर साल 18 परसेंट से 20 परसेंट लगातार बढ़ता ही जा रहा है। लोग हर साल जमकर कार लोन लेते हैं। और अगर हम कार लोन पर इंटरेस्ट की बात करें तो ये 9 परसेंट से लेकर 10 परसेंट के बीच में होता है। हमारी कंट्री में जहाँ एग्रीकल्चर 50 परसेंट से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट देता है और हमारी जीडीपी में भी इसका कंट्रीब्यूशन 17 परसेंट से लेकर 18 परसेंट है। सैडली वहाँ पर एक ट्रैक्टर लोन पर आपको 11 परसेंट से लेकर 23 परसेंट तक इंटरेस्ट देना पड़ता है। आखिर एक कार लोन ट्रैक्टर लोन से इतना सस्ता क्यों है? इसका जवाब है कि कार से लोगों का इमोशनल लगाव रहता है और साथ ही साथ कार होने से एक मैटर ऑफ़ प्राइड भी बन जाती है और इसीलिए ज़्यादातर मिडिल क्लास फैमिली कार खरीदती है और इसी वजह से हमारी कंट्री में कार लोन भी काफ़ी पॉपुलर है। दूसरा है पर्सनल लोन। पर्सनल लोन एक ऐसा लोन है जो कार लोन और हाउसिंग लोन की तरह सिक्योर नहीं होता है, इसीलिए इसे अनसिक्योर्ड लोन माना जाता है। पर्सनल लोन लेने के लिए आपको कोई भी कोलैटरल सिक्योरिटी नहीं देनी पड़ती है और इसी वजह से नॉन रीपेमेंट या फिर डिफ़ॉल्ट होने पर बैंक आपसे वापस लोन या पैसे वसूल नहीं कर सकती है।
बाकी लोन में बैंक आपसे सिक्योरिटी के थ्रू पैसे वसूल कर सकती है। हाउसिंग लोन के केस में नॉन रीपेमेंट या डिफॉल्ट बैंक आपके घर को गिरवी रख सकती है और कार लोन के केस में बैंक आपके कार को गिरवी रख सकती है। लेकिन पर्सनल लोन में बैंक आप पर सिर्फ लीगल एक्शन ले सकती है। पर्सनल लोन के अनसिक्योर्ड होने की वजह से ही बैंक पर्सनल लोन पर ज्यादा इंटरेस्ट लेती है। पर्सनल लोन का इंटरेस्ट रेट 14 परसेंट से भी ज्यादा होता है। वेस्टर्न कंट्रीज में क्रेडिट स्कोर के बेसिस पर ही वहाँ पर पर्सनल लोन पर इंटरेस्ट लगाया जाता है। अगर किसी का क्रेडिट स्कोर ज्यादा है तो उसको पर्सनल लोन पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम देना होगा और अगर क्रेडिट स्कोर कम है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा देना होगा। लेकिन हमारी कंट्री में क्रेडिट स्कोर को सिर्फ लोन एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया माना जाता है। क्रेडिट स्कोर अगर ज्यादा है तो एक इंसान लोन के लिए एलिजिबल है। पर्सनल लोन लोग अपनी पर्सनल नीड्स को मीट करने के लिए लेते हैं। हमारे यहाँ ज्यादातर लोग marriage purpose, medical emergency, holidays या फिर किसी दूसरे लोन को चुकाने के लिए ही ले लेते हैं। अगर आप एक salaried पर्सन हैं तो आपको पर्सनल लोन बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। पर्सनल लोन लेने पर आपको कुछ एडवांटेजेस मिलते हैं, जैसे कि लोन अनसिक्योर्ड होता है तो आपको इसमें कोई भी कोलैटरल सिक्योरिटी नहीं देनी पड़ती है। दूसरे, ये क्रेडिट कार्ड के कंपैरिजन में ज़्यादा सस्ता होता है। तीसरा, आप इसे अपनी किसी भी पर्सनल नीड के लिए कभी भी ले सकते हैं। और चौथा ये कि ये बहुत ही आसानी से मिल भी जाता है। इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, जैसे सिक्योर्ड लोन के कंपैरिजन में पर्सनल लोन पर ज़्यादा इंटरेस्ट लगता है। दूसरा ये कि पर्सनल लोन का टेन्योर फिक्स रहता है, जबकि क्रेडिट कार्ड का कोई भी टेन्योर फिक्स नहीं रहता है। तीसरा ये कि पर्सनल लोन में कोई भी प्रीपेमेंट ऑप्शन नहीं है, जबकि बाकी लोन में आप प्रीपेमेंट कर सकते हैं। प्रीपेमेंट से इंटरेस्ट के बर्डन को हम कम कर सकते हैं। चौथी डिसएडवांटेज ये है कि इसकी प्रोसेसिंग जल्दी होने की वजह से लोग इसके बारे में ज्यादा सोचते नहीं हैं और इसे फौरन लेने की सोचने लगते हैं। तीसरा लोन है एजुकेशनल लोन। एजुकेशनल लोन हमारी सोसाइटी में तब ज्यादा पॉपुलर होने लगा जब कॉलेजों में फीस बढ़ने लगी थी। एजुकेशनल लोन की शुरुआत उन्नीस में हुई थी और 2001 के आते आते बैंक ने एजुकेशनल लोन को पूरी तरह से अडॉप्ट कर लिया था। चार लाख तक एजुकेशन लोन लेने के लिए कोई भी सिक्योरिटी देने की जरूरत नहीं पड़ती है और चार लाख से ज्यादा लोन लेने के लिए बैंक पेरेंट्स से एक कोलेटरल सिक्योरिटी लेता है। एजुकेशनल लोन में बैंक मोराटोरियम पीरियड या हॉलिडे पीरियड भी मिलाता है, यानी अगर पढ़ाई के दौरान आप लोन रीपे नहीं कर पा रहे हैं तो आपको डेढ़ साल तक की छूट मिलती है। एजुकेशनल लोन पर इंटरेस्ट 11 परसेंट से लेकर 13 परसेंट तक लगता है। पहले जब पेरेंट्स बच्चों की पढ़ाई को अफोर्ड नहीं कर पाते थे तो वो बच्चों को दूसरे कॉलेज में एडमिशन करवाते थे या फिर दूसरे कोर्स में एनरोल करवा लेते थे।
इसके अलावा एडमिशन कराने के लिए पेरेंट्स अपने रिलेटिव या फिर फ्रेंड से पैसे उधार मांगकर बच्चों का एडमिशन करवाते थे। एजुकेशनल लोन की वजह से अब बच्चे अपने पसंदीदा कोर्स को पढ़ पा रहे हैं और पेरेंट्स को भी अपने रिलेटिव या फ्रेंड्स से पैसे नहीं मांगने पड़ते। हम सभी को डेट फ्री लाइफ जीने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन हाँ, आप एजुकेशन के लिए एजुकेशन लोन ले सकते हैं, क्योंकि जब आपके पास प्रॉपर एजुकेशन ही नहीं रहेगी तो आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट को भी कैसे सीख पाएँगे। वैसे कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि लोन को ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करें। अभी तक आपने डेट के बारे में समझा था कि डेट दो तरह के होते हैं, एक बैड डेट और एक गुड डेट। आपने टाइप ऑफ लोन के बारे में जाना कि लोन कितने टाइप के होते हैं। अब हमारे सामने सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि हम अपने लोन को आखिर रिड्यूस कैसे करें, क्योंकि आज की डेट में हमारे लिए लोन अवॉइड करना थोड़ा मुश्किल काम होता है। इसीलिए हमारे लिए बेहतर यही है कि हम लोन को रिड्यूस कर लें। अगर हम इकोनॉमिक्स की बात करें तो इकोनॉमी में दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, एक है विलिंगनेस और दूसरा है एबिलिटी। बिना एबिलिटी के विलिंगनेस की कोई वैल्यू नहीं है और बिना विलिंगनेस के एबिलिटी होने का भी कोई फायदा नहीं है, यानी ये दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपने लोन को कम कर सकें तो आपको विलिंगनेस और विलिंगनेस और एबिलिटी दोनों का ही इस्तेमाल करना होगा। कुछ लोगों के अंदर अपने लोन को रिड्यूस करने की विलिंगनेस होती है, लेकिन एबिलिटी नहीं। ये अंदर से चाहते हैं कि उनके ऊपर से लोन का बोझ हटे, लेकिन ये बोझ कैसे हटे, इसका तरीका इन्हें नहीं पता होता है। वहीं कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें लोन रिड्यूस करने का तरीका तो मालूम होता है, लेकिन इनके अंदर विलिंगनेस नहीं होती है। हमारे दिमाग में दो सवाल चलते रहते हैं। पहला ये कि लोन को कम कैसे करें, किस तरह से Zero EMI लाइफ को जिए। दूसरा ये कि अर्जेंट जरूरत पड़ने पर भी लोन लेने से कैसे बचा जाए। अगर हम प्रैक्टिकली बात करें तो लोन रिड्यूस करना थोड़ा मुश्किल काम लगता है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ डेट फ्री बने और आप सच में फाइनेंशियली फ्री हों तो आपको लोन रिड्यूस करने के तीन तरीकों को अच्छे से फॉलो करना होगा। पहला तरीका है रीपे। रीपे लोन रिड्यूस करने के लिए सबसे आसान और स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका है। अगर आप रेगुलर EMI पे करते जाएँगे तो अल्टीमेटली आपका लोन कम होता जाएगा। जब आप बैंक से कोई लोन लेते हैं तो बैंकर आपको एमोर्टाइजेशन शेड्यूल देता है। एमोर्टाइजेशन शेड्यूल में लोन अमाउंट मेंशन होता है, EMI मेंशन होती है। इसके अलावा एमोर्टाइजेशन शेड्यूल में रेट ऑफ इंटरेस्ट और लोन टेन्योर भी मेंशन होता है। इसके साथ ही इसमें यह भी मेंशन होता है कि लोन किस ईयर में एग्जैक्टली किस मंथ में एंड होगा।
पहले लोगों को लोन अकाउंट में EMI जमा करनी पड़ती थी, लेकिन अब बैंकिंग में ईएससी सिस्टम आ गया है। ईएससी सिस्टम यानी इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस। इसमें आप बैंक को ये अप्रूवल दे देते हैं कि EMI की जो डेट है, उसमें आपके अकाउंट से EMI आपके अपने आप डिडक्ट हो जाए। बस आपको इसमें यह ख्याल रखना होता है कि जिस दिन EMI जानी हो, उस दिन आपके अकाउंट में पैसे हो। इससे फ़ायदा यह होगा कि आपको EMI की ज़्यादा टेंशन नहीं होगी और आपको EMI भरने के लिए बैंक भी नहीं जाना पड़ेगा। इससे ऑटोमेटिकली आपकी EMI पे हो जाएगी और ये आपके सेविंग या करंट अकाउंट के स्टेटमेंट में भी दिख जाएगा। पहले लोग अपनी EMI को पे ही नहीं कर पाते थे, क्योंकि पहले के लोग प्रॉपर प्लानिंग नहीं करते थे। लोगों को अपनी EMI डेट भी याद नहीं रहती थी और अचानक से कोई एक्सपेंस आ जाता था तो लोग EMI के पैसे को उसी में यूज़ कर लेते थे। लेकिन अब सिनेरियो थोड़ा चेंज होने लगा है। अब लोन रीपे करने के लिए पहले के कंपैरिजन में लोग ज़्यादा अवेयर रहने लगे हैं। अब लोग लोन लेने से पहले ही खुद को EMI पेमेंट के लिए मेंटली प्रिपेयर करने लगे बैंक भी अब लोन देने से पहले एप्लीकेंट की क्रेडिट हिस्ट्री चेक करती है और इनकम भी चेक करती है। और इसके लिए बैंक आपसे पे स्लिप या आईटीआर मांगती है ताकि वो ये चेक कर सके कि आप लिए गए लोन को रीपे कर पाएँगे या नहीं। इसे क्रॉस वेरीफाई करने के लिए बैंक आपसे तीन या छह महीने का बैंकिंग स्टेटमेंट भी माँगता है। जब बैंक अपनी तरफ़ से पूरी ड्यू डिलिजेंस कर लेता है, तब कहीं जाकर बैंक आपको लोन देता है। ज़्यादातर लोग अपनी EMI को रेगुलर पे करते हैं और ये तरीका सबसे बेहतर भी होता है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब हमारे सामने अचानक से मेडिकल एक्सपेंसेस आ जाते हैं या कभी कभी बच्चों की एनुअल फ़ीस जमा करने की भी डेट आ जाती है, यानी रैंडम अनअवॉइडेबल एक्सपेंसेस सामने आ जाते हैं तो ऐसा हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इसकी प्लानिंग करके रखें। हम बाकी बिल्स जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल, वाटर बिल्स या मेड की सैलरी टाइमली पे करने की प्लानिंग करते हैं। ठीक इसी तरह हमें EMI पे करने की भी प्लानिंग करनी चाहिए। लोन रीपे करने के लिए आपको अपने अंदर डिसिप्लिन बनाकर रखना चाहिए। जब भी आपकी सैलरी आए, आप उसमें से सबसे पहले अपनी EMI की पेमेंट अलग कर लें। आप इस माइंडसेट के साथ भी काम कर सकते हैं कि मान लीजिए आपकी मंथली सैलरी पचास हज़ार है और आपकी EMI दस हज़ार है, तो आप अपने मन में यह मानकर चलिए कि आपकी सैलरी सिर्फ़ चालीस हज़ार है। इससे फ़ायदा यह होगा कि आपको EMI के लिए बहुत ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा और न ही ज़्यादा प्लानिंग करनी पड़ेगी। लोन रीपे करने की इससे बेहतर टेक्निक अगर आपके पास है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा मेन मोटो यही होना चाहिए कि हम अपने लोन को रीपे कर सकें। लोन रिड्यूस करने का दूसरा तरीका है प्रीपे। हमारी कंट्री में ऐसे बहुत से बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं जो हमें लोन प्रीपे करने की फैसिलिटी देते हैं। प्रीपे का मतलब यही हुआ कि आप अपने लोन की पार्ट पेमेंट्स अपने टेन्योर से पहले ही कर सकते हैं और ये पार्ट पेमेंट्स हमारे प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग अमाउंट में एडजस्ट हो जाती हैं।
हमारे पास ये चॉइस रहती है कि हम जल्दी से जल्दी रीपे करके अपने लोन के बोझ को कम कर सकें। हालाँकि हमारे मन में यह सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि भाई जब हमें EMI को टाइमली पे करने में ही इशू आ रहे हैं तो हम प्री पे कैसे करें? इसका सीधा सा जवाब है, आप जिस कंपनी में जॉब करते हैं वो आपको एनुअल बोनस देती ही होगी। आपका जो भी बोनस मिले उसमें से कुछ अमाउंट या फुल अमाउंट जो भी आपके बजट में फिट हो, उसी हिसाब से आप लोन अमाउंट प्रीपे कर दें। जितना जल्दी लोन खत्म होगा उतना ही जल्दी आपको सुकून मिलेगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम अपनी सेविंग के थ्रू हों या फिर हमारे इन्वेस्टमेंट के थ्रू मिली पेमेंट से हम अपने लोन को रीपे कर सकते हैं। आपको यह ट्रैक करना होगा कि आपका बोनस कब आ रहा है या आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट या आरडी कब मैच्योर हो रही है। इन सबका आप एक ट्रैक बना लें और जब ये बोनस और ये इन्वेस्टमेंट मैच्योर हो जाए तो इनसे आप अपने लोन को प्रीपे कर दें। आपको अपने अंदर डेली एक्सपेंसेस लिखने की आदत डालनी होगी। इससे फायदा यह होगा कि आप अपने बेवजह के खर्चों को कंट्रोल कर सकेंगे। प्रीपे करके आप लोन अमाउंट पर लगने वाले इंटरेस्ट को भी बचा सकते हैं और अपने टेन्योर को कम भी कर सकते हैं। चलिए इसे एक केस स्टडी से समझते हैं। मिस्टर एक्स ने घर खरीदने के लिए 30 लाख का हाउसिंग लोन लिया, जिसका टेन्योर 20 साल है और 30 लाख पर बैंक 10% इंटरेस्ट चार्ज कर रहा था, जिसकी EMI थी अट्ठाईस हजार नौ सौ इक्यावन रुपए। यानी 20 साल के बाद मिस्टर एक्स को 50 लाख के घर के लिए लगभग 70 लाख पे करना पड़ता, यानी 20 लाख ज्यादा। मिस्टर एक्स ने 20 लाख के अमाउंट को कम करने के लिए तीन अलग-अलग टेक्निक को यूज करने की सोची। टेक्निक फर्स्ट, मिस्टर एक्स की सैलरी में तीन हजार रुपए का इंक्रीमेंट हो गया था और इंक्रीमेंट को वेस्ट ना करके मिस्टर एक्स ने बैंक से अपनी EMI अमाउंट को बढ़वाने के लिए कहा था ताकि लोन जल्दी से जल्दी रीपे हो सके। अब लोन की EMI हो गई थी इकतीस हजार नौ सौ इक्यावन रुपए। इससे फायदा यह हुआ कि लोन का टेन्योर 20 साल से कम होकर 15 साल 5 महीने हो गया और मिस्टर एक्स ने 11 लाख रुपए का इंटरेस्ट बचा भी लिया। टेक्निक सेकंड ये थी कि तीन हजार रुपए का इंक्रीमेंट होने की वजह से मिस्टर एक्स ने यह डिसाइड किया था कि वो अपनी EMI अमाउंट को बढ़ाएँगे नहीं, बल्कि हर तीन महीने पर एक साथ पंद्रह हजार रुपए प्रीपे करेंगे। हालाँकि शुरू में इससे मिस्टर एक्स का फाइनेंशियल मैनेजमेंट थोड़ा सा फ्लक्चुएट करने लगा था, लेकिन फिर बाद में इसे मिस्टर एक्स ने किसी तरह से मैनेज कर लिया था। हर तीन महीने में पंद्रह हजार पे करने से फायदा यह हुआ कि मिस्टर एक्स का लोन 20 साल की जगह तेरह साल पांच महीने में ही खत्म हो गया और इससे मिस्टर एक्स ने चौदह दशमलव पांच लाख रुपए इंटरेस्ट में बचा लिए थे। तीसरी टेक्निक ये थी कि मिस्टर एक्स हर तीन महीने पर पंद्रह हजार जमा कर ही रहे थे, यानी बारह महीने में साठ हजार प्रीपे कर रहे थे।
अब मिस्टर एक्स ने और दिमाग लगाना शुरू कर दिया और उन्हें जो भी एनुअल बोनस मिलता था, उसको भी प्रीपे में यूज़ करने की सोची। मिस्टर एक्स ने साठ हज़ार के साथ बोनस के चालीस हज़ार निकालकर कुल एक साल में एक लाख रुपए की प्रीपेमेंट की। ऐसा वो हर साल करते गए। ऐसा करके उनका हाउसिंग लोन 20 साल की जगह आठ साल पाँच महीने में ही खत्म हो गया और मिस्टर एक्स ने इस टेक्निक से 18 लाख रुपए बचाए। इन तीनों ही टेक्निक का यूज़ आप भी अपने लोन को प्रीपे करने के इस्तेमाल में कर सकते हैं। इस एपिसोड में हमने आपसे लोन रिड्यूस करने के दो तरीके डिस्कस किए। पहला रीपे और दूसरा प्रीपे। और हमने प्रीपे में यूज़ होने वाली टेक्निक्स का भी डिस्कशन किया। नेक्स्ट एपिसोड में हम लोन रिड्यूस करने की तीसरी टेक्निक रीस्ट्रक्चर का डिस्कशन करेंगे। हम सभी ये चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी जो हमारा लोन है वो रिड्यूस हो जाए और लोन को रिड्यूस करने के लिए हमने दो तरीके रीपे और प्रीपे डिस्कस किए थे। और इस एपिसोड में हम तीसरा तरीका रीस्ट्रक्चर की बात करेंगे। रीस्ट्रक्चर लोन रिड्यूस करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीका है। यह तरीका उनके लिए भी बहुत कारगर है जो बहुत ज़्यादा डेट में फंसे हुए हैं। डेट को रीस्ट्रक्चर करके आप काफ़ी हद तक इस लोन के चंगुल से आज़ाद हो सकते हैं। चलिए रीस्ट्रक्चर को एक केस स्टडी से समझते हैं। मिस्टर जेड के ऊपर 12 लाख का डेट था और ये सारे ही डेट अनसिक्योर्ड थे, यानी मिस्टर जी के ऊपर एक बैड डेट था और इस लोन को चुकाने के लिए मिस्टर जी के पास कोई एसेट भी नहीं था और सारे लोन की EMI भरकर भी मिस्टर जी बीस हज़ार के डेफिसिट में ही रहता था और ये बीस हज़ार मिस्टर जी किसी तरह इधर उधर से मैनेज करके भरता था, यानी मिस्टर जी के पास EMI भरने का कोई भी सॉलिड प्लान नहीं था। वो सिर्फ़ कुछ ही लोन की EMI भर पाता था और जिस लोन की वो EMI नहीं चुका पाता था, उस पर मिस्टर जी पर पेनल्टी और चार्जेस लग जाते थे। कुल मिलाकर मिस्टर जी कर्ज के दलदल में फंसता जा रहा था। मिस्टर जी के इस सिचुएशन से निकलने का एक ही तरीका था, वो था रीस्ट्रक्चर। रीस्ट्रक्चर की हेल्प से मिस्टर जी इस सिचुएशन से खुद को बाहर निकाल सकता था। कई बड़ी बड़ी कंपनीज़ भी रीस्ट्रक्चर के थ्रू ही अपने को डेट से बाहर निकालती हैं। रीस्ट्रक्चर में बैंक लोन टेन्योर को बढ़ाकर आपकी EMI कम कर देता है। इससे आप पर भी ज़्यादा EMI भरने का बोझ नहीं रहता है और बैंक के लिए भी फ़ायदा ही रहता है कि लोन डिफॉल्टर होने से बच जाता है, क्योंकि ज़्यादा EMI होने की वजह से कुछ लोग लोन पे ही नहीं कर पाते और नतीजतन डिफॉल्टर बन जाते हैं। रीस्ट्रक्चर करने के लिए मिस्टर जी के फ्रेंड मिस्टर वाई ने कुछ टिप्स फॉलो करने के लिए कहा और मिस्टर जी ने उन टिप्स को फॉलो करना शुरू कर दिया। मिस्टर जी ने सबसे पहले अपनी मंथली सैलरी एक डायरी में लिख ली और फिर सैलरी के आगे ही अपने एक्सपेंसेस और EMI को भी रख लिया। फिर इसके बाद मिस्टर जी के जो भी लोन थे, सभी लोन की फुल डिटेल्स अलग पन्ने में लिख ली, जैसे लोन का टाइप क्या है, कितना लोन अमाउंट है, टेन्योर, इंटरेस्ट और किस बैंक से लिया गया है। ये सब डिटेल्स डायरी में लिख ली गई।
डेट मैनेजमेंट का सबसे बड़ा रूल यह है कि अगर आपके ऊपर मल्टीपल डेट्स हैं तो जो सबसे कॉस्टली डेट है, सबसे पहले उसे पे करो। मिस्टर जी के लिए सबसे कॉस्टली डेट था क्रेडिट कार्ड का। मिस्टर जी ने क्रेडिट कार्ड के लोन को रीस्ट्रक्चर करने के लिए बैंक से रिक्वेस्ट की और बैंक को उसने अपनी फाइनेंशियल कंडीशन भी बताई। रीस्ट्रक्चर में मिस्टर जी ने बैंक से यह रिक्वेस्ट किया कि वो प्रिंसिपल अमाउंट को ही फ्रीज कर दें और उससे इंटरेस्ट ना लें। एग्ज़ाम्पल के तौर पर मिस्टर जी का दो लाख का एक पर्सनल लोन चल रहा था, जिसका टेन्योर पाँच साल का था और जिसकी बारह ईएमआई मिस्टर जी ने पे कर दी थी और ईएमआई अमाउंट 4811 फिक्स थी, यानी मिस्टर जी को अभी दो लाख इकतीस हज़ार पे करना बाकी था और कैलकुलेशन के हिसाब से प्रिंसिपल अमाउंट एक लाख इकहत्तर हज़ार था और साठ हज़ार इंटरेस्ट था। मिस्टर जी ने बैंक से प्रिंसिपल अमाउंट यानी एक लाख इकहत्तर हज़ार को फ्रीज करने की रिक्वेस्ट की और साठ इक्वल इंस्टॉलमेंट में लोन पे करने की बात कही। बैंक ने अग्री कर दिया और रीस्ट्रक्चर करके अट्ठाईस रुपए की नई ईएमआई बनकर तैयार हो गई और इसी तरह बाकी लोन के लिए भी रीस्ट्रक्चर का तरीका अपनाया। आप भी अपने लोन को रीस्ट्रक्चर करने के लिए बैंक से रिक्वेस्ट कर सकते हैं और अगर कोई बैंक आपकी रिक्वेस्ट ना करे तो आप मेन ब्रांच में रिक्वेस्ट डाल सकते हैं और अगर मेन ब्रांच भी आपकी रिक्वेस्ट पर एक्शन ना ले तो आप इसकी कंप्लेन आरबीआई या बैंकिंग ऑम्बड्समैन में कर सकते हैं। आरबीआई ने कस्टमर की कंप्लेंट को हैंडल करने के लिए बैंकिंग ऑम्बड्समैन बनाया है। आप बैंकिंग रिलेटेड कोई भी इश्यू या कंप्लेंट बैंकिंग ऑम्बड्समैन में कर सकते हैं। अगर कभी भी आपको अपनी कंप्लेंट का रिप्लाई ना मिले तो आप बैंकिंग ऑम्बड्समैन में इसकी शिकायत कर सकते हैं। खैर, रीस्ट्रक्चर के लिए मिस्टर जी ने बाकी बैंक से भी रिक्वेस्ट की, लेकिन किसी ने टाइमली रिस्पॉन्स नहीं किया। और जब बैंकिंग ऑम्बड्समैन में कंप्लेंट की गई तो मिस्टर जी को सभी बैंक की कॉल आने लगी। कुछ ने मना कर दिया तो कुछ ने थोड़े दिन की मोहलत मांग ली। छह महीने के एफर्ट्स के बाद मिस्टर जी ने अपने सभी लोन को रीस्ट्रक्चर कर लिया था और लोन को रीस्ट्रक्चर करने के बाद मिस्टर जी को जो बीस हज़ार का डेफिसिट होता था वो खत्म हो गया था और इसके अलावा मिस्टर जी के छह हज़ार रुपए महीना बचने भी लगे थे। हालाँकि लोन जब रीस्ट्रक्चर होता है तो आप कुछ ही महीनों तक ईएमआई नहीं पे कर सकते हो और ऐसे में आपको कलेक्शन एजेंट की कॉल आने लगेगी। आप उसे यह बता सकते हैं कि आपने अपने लोन को रीस्ट्रक्चर के लिए डाला है और जरूरत पड़ने पर आप रीस्ट्रक्चर रिक्वेस्ट की कॉपी भी दिखा सकते हैं। इसके अलावा आपके सिबिल रिपोर्ट में मेंशन होगा कि आपने अपना लोन सेटल या रीस्ट्रक्चर करवाया है। हमारे देश में बहुत से लोगों को रीस्ट्रक्चर प्रोसेस के बारे में पता ही नहीं होता और इसी वजह से वो बैड डेट की दलदल में फंसते ही जाते हैं। आप रीस्ट्रक्चर के लिए बैंक से नेगोशिएट कर सकते हैं। बैड डेट में बिल्कुल भी ना फंसे। इसलिए लोन रिड्यूस करने के तीन मेथड, रीपे, प्रीपे और रीस्ट्रक्चर को यूज करें।
आज के दौर में हम सबके एक्सपेंसेस इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि हम ना चाहते हुए भी लोन ले ही लेते हैं। सच पूछा जाए तो कहीं ना कहीं सबको ही पता होता है कि लोन लेना सही नहीं होता, लेकिन मिडिल क्लास फैमिली के सामने कभी कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि उन्हें मजबूरन लोन लेना ही पड़ता है। कई लोगों को यह लगता है कि उनकी सैलरी बढ़ जाने से उनके खर्चे कम हो जाएँगे और वो आसानी से अपने लोन को रिड्यूस कर पाएँगे, लेकिन रियलिटी में सैलरी बढ़ने पर उनके खर्च और बढ़ते चले जाते हैं, क्योंकि जब सैलरी बढ़ जाती है तो उनको अपनी अलग लाइफस्टाइल को मेंटेन करना पड़ता है। हमारी सैलरी ज़्यादा हो या कम, हम लोन लेना अवॉइड कर सकते हैं। ऐसे पाँच तरीके हैं जिसको फॉलो करके आप लोन लेने से बच सकते हैं। पहला तरीका है क्रिएट बजट। लोन लेने से बचने का सबसे पहला तरीका है अपने लिए बजट बनाना। कई लोग अपने लिए एनुअल बजट बनाते हैं, लेकिन आप एनुअल बजट को मंथली बनाएँ। आप डायरी या फिर मोबाइल ऐप में प्रॉपरली अपना बजट बनाएँ। उसमें अपने सारे मैंडेटरी एक्सपेंसेस को लिखें और जो भी आपके मिसलिनियस खर्चे हैं उन्हें भी अलग से लिख लें। बजट बनाने से आपको यह पता चल जाएगा कि आपको अपना घर चलाने के लिए कितने पैसे की जरूरत पड़ती है और आपके पास कितनी सेविंग बचती है। इसके अलावा आपको इनकम के दूसरे सोर्सेज भी बनाने होंगे और इनकम के दूसरे सोर्सेज बनाने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। आपके पास जो भी सैलरी है उसमें से कुछ हिस्सा आपको अपने लिए इन्वेस्टमेंट में खर्च करना होगा और इसके खर्च को आपको अपने बजट में भी शामिल करना होगा, क्योंकि बिना इन्वेस्टमेंट के आप अपने लिए बजट भी नहीं बना पाएँगे और लोन को अवॉइड भी नहीं कर पाएँगे। इसलिए आप अपने अंदर बजट बनाने की आदत डालें। दूसरा तरीका है कट डाउन योर एक्सपेंसेस। हमारे लिए सबसे मुश्किल काम अपने खर्च को कम करना ही होता है। अपने खर्च को कम करने के लिए हमें अपने अंदर पेशेंस को बिल्ड करना होता है और हमें फ्यूचर के बारे में भी सोचना होता है। जब आप अपने लिए बजट बना लेते हैं तो आपको अपने एक्सपेंसेस का भी अंदाजा हो जाता है और कहीं ना कहीं आपको यह भी समझ में आ जाता है कि आपको किस एक्सपेंस को कम करना है। कई लोगों को हर वीकेंड में बाहर खाने की आदत होती है, कई लोगों को हर महीने शॉपिंग करने की भी आदत होती है। आप अपनी इन आदतों को कम कर सकते हैं, क्योंकि ये आदतें आपके एक्सपेंसेस को बेवजह बढ़ा देती हैं और ये ऐसे एक्सपेंसेस हैं जो आप ना भी करें तो आपका काम चल सकता है। हालाँकि आप शॉपिंग जरूरत पड़ने पर ही करें या फिर दो तीन महीने में एक बार ही करें। इसके अलावा अगर आप अपने ऑफिस जाने के लिए कार या बाइक का इस्तेमाल करते हैं तो आप कुछ दिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें। इन छोटी छोटी चीजों को करके आप अपने एक्सपेंसेस को कम भी कर सकते हैं। जब पहली बार लॉकडाउन हुआ था तब हम सबने रियलाइज किया था कि अगर हमारी जिंदगी में कुछ चीजें ना भी हों तो भी हम सर्वाइव कर सकते हैं। रेस्टोरेंट, थिएटर, अम्यूजमेंट पार्क्स सब बंद थे और उस दौरान इन सब चीजों की हमें जरूरत ही नहीं पड़ी, यानी इन सब के एक्सपेंसेस को हम कट भी कर सकते हैं। तीसरा तरीका है गेट ऑर्गेनाइज्ड।
कभी कभी ऐसा होता है जब आपको ज़रूरी काम से बाहर जाना होता है और आपको अपनी कार या अपनी बाइक की चाबी नहीं मिल रही होती और आप पूरे घर में चाबी को ढूंढते हैं और गुस्से में कभी कभी घर वालों पर चिल्ला भी देते हैं और चाबी ना मिलने पर आप अपने घर वालों को ब्लेम करने लगते हैं और घर वाले आपको इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर के लिए ब्लेम करने लगते हैं। खैर ढूंढते ढूंढते आपको चाबी मिल भी जाती है, लेकिन इस बीच आपका काफ़ी वक्त भी बर्बाद हो जाता है। वहीं अगर आप चाबी को ऑर्गेनाइज वे में की होल्डर में रखते तो शायद आपको देर भी ना होती और ना ही आपको अपने घर वालों पर चिल्लाना पड़ता। National association of professional organiser NAPO के अकॉर्डिंग 15 से 20 परसेंट लोग अपने एक्सपेंस को डुप्लीकेट चीज़ों को खरीदने में लगा देते हैं, क्योंकि ओरिजिनल चीज़ें उनसे खो जाती हैं। ऐसा हमारे साथ इसलिए होता है क्योंकि हम ऑर्गेनाइज नहीं होते। अगर आप अपने फाइनेंशियल रिकॉर्ड के साथ ऑर्गेनाइज नहीं रहें तो हमेशा फाइनेंशियल क्राइसिस आती ही रहेंगी। इसके अलावा हमें फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स जैसे FD, RD slip, insurance documents, PF passbook, tax record, loan agreement, इन सबको संभाल कर और ऑर्गेनाइज तरीके से रखना चाहिए, क्योंकि अक्सर ज़रूरत पड़ने पर ये सारे डॉक्यूमेंट्स हमें आसानी से नहीं मिलते, जिसकी वजह से हमें कई बार फाइनेंशियल लॉस भी हो जाता है। इसीलिए हमें खुद को ऑर्गेनाइज बनाकर फाइनेंशियल स्टेबल रखना चाहिए। चौथा तरीका है बिल्ड एन इमरजेंसी फंड। हम सभी के साथ कभी ना कभी कोई ना कोई इमरजेंसी ज़रूर हुई होगी और उस वक्त हमें पैसों की सख्त ज़रूरत पड़ती है। अक्सर ऐसा भी होता है कि इमरजेंसी पर हमारे पास पैसे नहीं होते और पैसे ना होने पर हम लोन लेते हैं या फिर अपने दोस्तों से उधार लेते हैं। इन सब चीज़ों से बचने के लिए हमें खुद के लिए एक इमरजेंसी फंड बनाना होगा, जहाँ पर कोई भी इमरजेंसी पड़ने पर हम उस फंड का इस्तेमाल कर सकें। कई यंग लोगों को ये लगता है कि इमरजेंसी फंड बनाना बूढ़े लोगों का काम है, यंग लोगों को तो लाइफ एंजॉय करनी चाहिए। ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। इमरजेंसी फंड बनाने के लिए आपको ओल्ड या फिर यंग होने की जरूरत नहीं है, बल्कि आपको रिस्पॉन्सिबल होने की जरूरत है। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई इमरजेंसी आने पर लोन ना लेना पड़े और ना ही किसी फ्रेंड से हेल्प लेने की जरूरत पड़े, तो आपको अपने लिए आज से ही इमरजेंसी फंड बनाने की शुरुआत कर लेनी चाहिए। इसके लिए आप हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट डिसाइड कर लें और सेव करते जाएँ। धीरे धीरे आपके पास अच्छा खासा फंड इकट्ठा हो जाएगा और अगर कभी इमरजेंसी में कोई जरूरत पड़ती है तो आप उस फंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। पांचवा तरीका है स्टे अवे फ्रॉम लोन्स। जी हाँ, सबसे आखिरी तरीका यही है कि आप अपने आप को लोन लेने से बचाएँ। कई बार आपको लोन लेने की टेम्पटेशन होगी, लेकिन आपको खुद पर सेल्फ कंट्रोल रखना होगा। आपको लोन लेने के बुरे नतीजे के बारे में सोचना होगा। आपको कोई कितना भी कहे कि लोन सस्ते रेट में मिल रहा है इसीलिए ले लिया जाए, लेकिन आपको लोगों की बातों को अवॉइड करना होगा, क्योंकि लोन अगर आपने एक बार ले लिया तो आप इसके जाल में फंसते ही जाएँगे। इसके अलावा हमें क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल भी सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करना बड़ा ही फैसिनेटिंग लगता है, लेकिन इसका असर हमें बाद में देखने को मिलता है। तो ये पाँच तरीके हैं जिसको अपनाकर आप लोन लेने से खुद को बचा सकते हैं।
अपने पैसों को मैनेज करना एक आर्ट की तरह है। और अगर आप अपने पैसों को सही तरीके से नहीं मैनेज कर पा रहे हैं तो आपको कभी ना कभी फाइनेंशियल दिक्कत ज़रूर होगी, चाहे आपने लोन लिया हो या फिर नहीं। ये बहुत अफसोस की बात है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में फाइनेंशियल एजुकेशन को लेकर कोई बात नहीं होती है और ना ही हमें मनी मैनेजमेंट सिखाया जाता है। और इसका नतीजा ये होता है कि हम में से ज़्यादातर लोग डेट में रहते हैं। हमारे पेरेंट्स हमें पैसे की वैल्यू करना बताएँगे और पैसे को बचाने की अहमियत समझाएँगे, लेकिन हमारे पेरेंट्स ने हमें कभी ये नहीं बताया कि पैसों को बचाना कैसे है और इसे मैनेज कैसे करना है, क्योंकि उन्हें खुद ही इसकी नॉलेज नहीं रहती है। हालाँकि अब हम डिजिटल एरा में रहते हैं, जहाँ पर हमें इंफॉर्मेशन बड़ी आसानी से मिल जाती है और हम इंटरनेट के थ्रू कई चीज़ों को सीख सकते हैं। और कहीं ना कहीं बढ़ती महँगाई ने भी लोगों को मनी मैनेजमेंट सिखाने के लिए मजबूर कर दिया है। मनी मैनेजमेंट करने के लिए आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए और इसे आपको आज से ही शुरू कर देना चाहिए। इसे अगर आप आज से शुरू कर देंगे तो धीरे धीरे आपको इसका कंपाउंड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने कंपाउंड इफ़ेक्ट को एट्थ वंडर कहा है। अगर आपको 30 दिन के लिए एक करोड़ कैश और एक रुपए जो हर दिन कंपाउंड होता जाए, इन दोनों ऑफर्स में से कोई एक चुनने को कहा जाए तो आप दोनों में से क्या चुनेंगे? आप शायद एक करोड़ कैश को चुनेंगे, लेकिन एक रुपए जो हर दिन कंपाउंड होता है उसे चुनना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि एक रुपए तीस दिन के हिसाब से कंपाउंड होकर आपको लगभग तेईस करोड़ देगा, यानी उस एक करोड़ से बाईस करोड़ ज़्यादा। यानी आप समझ सकते हैं कि कंपाउंडिंग में कितनी ताकत होती है। और इसी तरह आप अपनी आदतों के साथ भी कर सकते हैं। रोज थोड़ा थोड़ा आप अच्छी चीज़ों को करें और धीरे धीरे आप ये देखेंगे कि आपके अंदर अच्छी आदतें आ गई हैं। मनी मैनेजमेंट में भी आप इसी तरह से कर सकते हैं। रोज थोड़ा थोड़ा अमाउंट बचाएँ और आप देखेंगे कि ईयर एंड तक आपके पास अच्छा खासा अमाउंट कलेक्ट हो जाएगा। मनी मैनेजमेंट के बारे में हमें अपने बच्चों और आने वाली जनरेशन को भी सिखाना होगा। उनके अंदर बचपन से ही मनी मैनेजमेंट की आदत डालनी होगी और उन्हें यह सिखाना होगा कि अपने पैसों को कैसे बचाएँ और अपने पैसों का इस्तेमाल किस तरह से करें। जिसको मनी मैनेजमेंट करना नहीं आता है, उसकी लाइफ में डेट बढ़ता जाता है और जैसे जैसे डेट उस पर बढ़ता जाएगा, उसके सामने और भी कई सारी डिफिकल्टीज आने लगती हैं। मनी मिसमैनेजमेंट कितना खराब हो सकता है, इसको डीपली समझने के लिए हम इसे दो केस स्टडी से समझते हैं। पहली केस स्टडी है कैफ़े कॉफ़ी डे की। कैफ़े कॉफ़ी डे इंडिया का सबसे पॉपुलर कॉफ़ी चेन है और ये लगभग 1.6 बिलियन कॉफ़ी छह कंट्रीज़ में डेली बेचता है। सीसीडी की शुरुआत उन्नीस सौ छियानवे में वीजी सिद्धार्थ ने की थी और अपनी मेहनत के दम पर उन्होंने इसे बहुत बड़ा ब्रांड बना दिया था।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2019 में वीजी सिद्धार्था की डेथ हो गई और डेथ से पहले उन्होंने एक लेटर लिखा था, जहाँ पर उन्होंने इस बात का अफसोस जताया था कि उन्होंने एक सक्सेसफुल बिज़नेस मॉडल नहीं बनाया। हालाँकि ये बात सुनकर हम सबको हैरानी ही हुई थी, क्योंकि हमारी नज़र में सीसीडी एक सक्सेसफुल ब्रांड था। लेकिन हमें यह बाद में पता चला कि सीसीडी के ऊपर इन्वेस्टर्स का काफ़ी डेट था और 2020 में सीसीडी कंपनी ने अपनी प्रॉपर्टीज़ को बेचकर 2700 करोड़ रुपए का डेट रीपे किया था। हम ये कह सकते हैं कि ये एक परफेक्ट एग्ज़ाम्पल था मनी मिसमैनेजमेंट का, क्योंकि सीसीडी का बिज़नेस मॉडल एक टाइम पर बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल और प्रॉफिटेबल था, लेकिन प्रॉफिट को सही तरह मैनेज नहीं किया गया और इसका नतीजा यही हुआ कि इतना बड़ा बिज़नेस होने पर भी यह डेट में चला गया। वीजी सिद्धार्था की कहानी से हमने ये भी जाना कि अगर हम कभी अपने दोस्तों या फैमिली मेंबर को किसी तरह फाइनेंशियली परेशान होते हुए देखें तो इससे पहले कि वो कोई बेवकूफ़ी वाले कदम उठाए, हमें उसकी हेल्प कर देनी चाहिए। दूसरी केस स्टडी है विजय माल्या की। विजय माल्या इंडिया की सबसे बड़ी अल्कोहल कंपनी यूनाइटेड स्पिरिट का मालिक था और इसके कई सारे बिज़नेस वेंचर पूरे वर्ल्ड में फैले हुए थे और इनमें से एक था किंगफिशर एयरलाइंस। इसके अलावा विजय माल्या के पास आईपीएल की रॉयल चैलेंज बैंगलोर की ओनरशिप भी थी और एक फॉर्मूला वन टीम भी थी। विजय माल्या हमेशा से एक लैविश लाइफ जीने का आदी था और इसे किंग ऑफ़ गुड टाइम्स कहा जाता था। अपनी लाइफ में विजय माल्या ने अरबों रुपए बनाए, लेकिन मनी मिसमैनेजमेंट की वजह से विजय माल्या को कई बैंकों से अरबों का लोन लेना पड़ा और इसी मिसमैनेजमेंट की वजह से विजय माल्या लोन नहीं चुका पाया और इंडिया को छोड़कर ब्रिटेन चला गया। विजय माल्या पर money laundering, cheque dishonouring, cheating और लोन डिफ़ॉल्ट के कई सारे केस हैं और आज विजय माल्या पर कई अरबों रुपए का कर्ज है। विजय माल्या की स्टोरी ये बताती है कि अगर आपके अंदर मनी मैनेजमेंट की आदत नहीं है तो आप भी फेम से शेम के रास्ते पर आ सकते हैं। ये दोनों स्टोरी सुनकर आपको डराने का मकसद नहीं था, बस आपको ये अवेयर करना था कि हमारे लिए मनी मैनेजमेंट करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। आपने दोनों स्टोरी से यह सीखा होगा कि किस तरह से इतना बड़ा बिज़नेस होने के बाद भी लोग डेट में ट्रैप हो जाते हैं। इसलिए बेहतर यही है कि हम अपने पैसे को अर्न करें, मैनेज करें, सेव करें और ग्रो करें। अगर आपको किसी काम में सक्सेसफुल होना है तो आपको सबसे पहले उस काम को करने की प्लानिंग बनानी होगी। जब आप किसी चीज़ की प्लानिंग करते हैं तो आपका सक्सेस रेट बढ़ जाता है, यानी आपके सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। Seven habits of successful people के ऑथर स्टीफन कॉवी का कहना था कि हमें हमेशा एंड रिज़ल्ट को अपने दिमाग में लेकर चलना चाहिए, यानी हम जब किसी चीज़ की शुरुआत करें तो सबसे पहले उसकी प्लानिंग कर लेनी चाहिए।
American professional baseball player Yogi Berra का यह कहना था कि अगर आपको यह नहीं पता कि आपको कहाँ जाना है तो आप भटकते ही जाएँगे, यानी आपको यह पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है और कैसे करना है। Renowned author Antoine de Saint Exupery का यह कहना है कि बिना प्लानिंग के बनाया हुआ गोल सिर्फ़ एक विश यानी ख्वाहिश की तरह है। जैसे आप अपनी ज़िंदगी में बाकी चीज़ों की प्लानिंग करते हैं, ठीक उसी तरह आपको अपने फाइनेंस की भी प्लानिंग करनी होगी और फाइनेंशियल प्लानिंग करने से पहले आपको अपने फाइनेंशियल गोल डिसाइड करने होंगे। अब हमारे सामने यह सवाल आता है कि आखिर ये फाइनेंशियल गोल है क्या? फाइनेंशियल गोल को हम दो पार्ट में ब्रेक करते हैं। पहला है फाइनेंस और दूसरा है गोल। हमारे लिए सबसे ज़रूरी यह समझना है कि हमारी लाइफ में गोल का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गोल पर ही हमारी सक्सेस डिपेंड करती है। आपको यह क्लियर होना चाहिए कि आप अपनी लाइफ में क्या चाहते हैं और गोल आपको डायरेक्शन देता है। गोल ही आपको एक्शन लेने के लिए मोटिवेट करता है। मनी के टर्म्स में आप जो भी अचीव करना चाहते हैं, वो आप फाइनेंशियल गोल के थ्रू ही अचीव कर सकते हैं। अगर आपके पास एक क्लियर फाइनेंशियल गोल नहीं होगा तो हाई चांसेस हैं कि आप डेट ट्रैप में फंस सकते हैं। जो यंग है, फ्यूचर में उन्हें अपनी शादी के लिए पैसे चाहिए होंगे। जो मैरिड हैं, फ्यूचर में उन्हें अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ेगी। आपको कार लेने की ज़रूरत पड़ेगी या फिर आपको अपने घर लेने की ज़रूरत पड़ेगी। हो सकता है कि किसी को इन सब की ज़रूरत ना हो। हो सकता है किसी के पास ये सब हो, लेकिन जिनके पास ये सब नहीं है, उन्हें स्पेशली अपने लिए फाइनेंशियल गोल बनाने चाहिए। जब आपके पास एक फाइनेंशियल गोल होता है और उस फाइनेंशियल गोल को आप डेडिकेटेड तरीके से फॉलो करते हैं तो फ्यूचर में होने वाली इन सब चीज़ों के लिए ना तो आपको किसी से पैसे उधार लेने पड़ेंगे और ना ही आपको बैंक से लोन लेना पड़ेगा। आप अपने फाइनेंशियल गोल को एक डिटेल में लिखें। आप ये लिख लें कि आपको टोटल कितने पैसे सेव करने हैं और उस सेविंग को कितने महीने या साल में कंप्लीट करना है। एग्ज़ाम्पल के तौर पर, अगर आप चाहते हैं कि आने वाले दो सालों में आप अपने लिए एक कार खरीदें तो आप ये लिख लें कि उस कार के लिए आपको कितने अमाउंट की ज़रूरत है और हर महीने कार के लिए आपको कितने पैसे सेव करने होंगे। फाइनेंशियल प्लानिंग बनाते वक्त आपको इन्फ्लेशन को भी कंसिडर करना होगा। हालाँकि इन्फ्लेशन के बारे में डिटेल में आपको एक फाइनेंशियल एडवाइजर ही बता पाएगा। लेकिन सिंपल वर्ड्स में आप ये समझ लीजिए कि इन्फ्लेशन मतलब महँगाई है। टाइम के साथ महँगाई भी बढ़ती जाएगी। तो यह भी हो सकता है कि जो कार आपको पाँच लाख में मिल रही है, हो सकता है पाँच साल बाद उसकी कीमत बढ़कर सात लाख हो जाए। इसीलिए फाइनेंशियल गोल बनाने के दौरान आपको अपनी इन्फ्लेशन फैक्टर को भी अपने माइंड में कंसिडर करना होगा। इसके अलावा आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी होगी कि अगर आप सच में चाहते हैं कि आप अपने बनाए हुए फाइनेंशियल गोल को अचीव करें तो आपको डेट से आज़ादी लेनी होगी।
फाइनेंशियल गोल के दौरान आपको लोन लेने से बचना होगा, क्योंकि लोन लेकर आप अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग को खराब कर सकते हैं। डेट आपके फाइनेंशियल गोल के रास्ते को बुरी तरह से ब्लॉक कर सकती है और डेट लेने के बाद आपका पूरा फोकस शिफ्ट हो जाता है। आपका पूरा ध्यान फाइनेंशियल गोल से हटकर डेट की ओर चला जाता है। इसीलिए ज़रूरी है कि आप लाइफस्टाइल डेट पर बैरियर लगाएँ। आपको कंज्यूमर लोन लेने से बचना चाहिए। कई लोग मोबाइल फ़ोन और छोटी मोटी चीज़ों के लिए लोन ले लेते हैं। ऐसे लोन से आप बिल्कुल बचें, क्योंकि ये लोन होते तो छोटे हैं, लेकिन आपके फाइनेंशियल गोल को बुरी तरह से बिगाड़ सकते हैं। इसके अलावा आपको क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल को भी कम करना होगा। इसलिए आपको खुद ही ये फर्म डिसीज़न लेने होंगे कि आप कोई भी लोन नहीं लेंगे और जो भी चीज़ आपको खरीदनी होगी, उसके लिए आप कैश का इस्तेमाल करेंगे। आपको अपने पर सेल्फ कंट्रोल रखना होगा और डिसिप्लिन के साथ फाइनेंशियल गोल की राह पर चलना होगा। फाइनेंशियल प्लानिंग आपको आज से ही नहीं, बल्कि अभी से शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि जितनी जल्दी आप अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग करेंगे, उतना ही आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपको Financial Freedom मिले तो आप ज़रूर फाइनेंशियल प्लानिंग करें। अपने फाइनेंस को मैनेज करने के लिए हमारे दिमाग में कई सारे क्वेश्चंस चलते हैं और हमें उनका प्रॉपर आंसर नहीं मिल पाता है। लेकिन इस एपिसोड में ऐसे कुछ क्वेश्चंस और उनके आंसर्स के बारे में डिस्कस किया जाएगा, जो अक्सर हमारे दिमाग में चलते रहते हैं। पहला क्वेश्चन है, जो अक्सर लोगों के दिमाग में चलता है, वो ये है कि हमारे पास सरप्लस कैश है और इसके साथ ही बहुत सारे लोन भी हैं। हमें उस सरप्लस कैश का यूज़ कैसे करना चाहिए? इसका जवाब यही है कि जब आपके पास सरप्लस कैश आए, यानी एक्स्ट्रा पैसे आए, चाहे वो बोनस के थ्रू आए या फिर अपने किसी उधार के दिए हो, वो वापस मिल जाए, या फिर आपने किसी को उधार दिया हो, वो वापस मिल जाए, तो ऐसे में उस कैश से आप उस लोन को रीपे करें जो सबसे बड़ा हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको लगता है कि कार लोन ज़्यादा है तो सबसे पहले उसे रीपे करें। आप अपने लोन को जितना छोटा हो सके उतना छोटा करने की कोशिश करें। दूसरा क्वेश्चन है, क्या बैलेंस ट्रांसफ़र सिबिल स्कोर को अफेक्ट करता है? जब आप एक क्रेडिट कार्ड की ड्यू पेमेंट दूसरे क्रेडिट कार्ड से करते हैं तो उसे बैलेंस ट्रांसफ़र करते हैं। इससे फ़ायदा यह होता है कि आपको 90 दिन और एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, लेकिन इसके लिए आपको प्रोसेसिंग फ़ीस देनी पड़ती है और बैलेंस ट्रांसफ़र आपको सिबिल स्कोर में शो होता है, यानी ये आपके सिबिल स्कोर को अफेक्ट कर सकता है। सिबिल स्कोर को हम क्रेडिट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट भी कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, ज़्यादातर वुमेन फाइनेंस में इंटरेस्ट कम क्यों लेती हैं, लेकिन इसके बावजूद वुमेन की मनी मैनेजमेंट स्किल अच्छी क्यों है? इसका सिंपल सा फैक्ट यही है कि वुमेन मेन के कंपैरिजन में ज़्यादा स्किलफुल होती हैं और वुमेन का मनी मैनेजमेंट अच्छा होता है। लेकिन फाइनेंस एक डरावना वर्ड है और इसमें काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस भी हैं, इसीलिए वुमेन फाइनेंस में इंटरेस्ट नहीं लेती हैं।
वुमेन मेन के कंपैरिजन में ज़्यादा ऑर्गेनाइज रहती हैं और वो हर चीज़ को प्लान करके चलती हैं। इसके अलावा उन्हें अपने एक्सपेंसेस का भी अच्छा आइडिया रहता है। इसका सबसे अच्छा एग्ज़ाम्पल हमारी मदर है। हमारी मदर हमारे घर को चलाती हैं और घर में किस चीज़ की ज़रूरत और किस चीज़ की नहीं है, ये हमारी मदर से बेहतर कोई नहीं जानता। और हमारी मदर हमारे फादर की सैलरी से कुछ पैसे बचा भी लेती हैं। यानी ओवरऑल वुमेन के पास मनी मैनेजमेंट की अच्छी स्किल होती है। चौथा क्वेश्चन है, क्या गोल्ड एक बेटर इन्वेस्टमेंट है? जी हाँ, बिल्कुल, गोल्ड एक बेटर इन्वेस्टमेंट है। हमारी कंट्री में गोल्ड का बहुत क्रेज रहता है और इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है। लेकिन फ़िज़िकल गोल्ड खरीदने से बेहतर है आप गोल्ड ईटीएफ में इन्वेस्ट करें। ईटीएफ मतलब इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडेड फंड या ई गोल्ड। ई गोल्ड खरीदकर आपको इसकी सेफ्टी की फ़िक्र नहीं करनी पड़ेगी, आपको लॉकर की भी टेंशन नहीं रहेगी। ओवरऑल गोल्ड एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है, इसे आप बिल्कुल करें। पांचवा क्वेश्चन है, क्या अपना घर खरीदने के लिए लोन लेना बेस्ट रहेगा या फिर अपनी सेविंग का यूज़ करके घर खरीदा जाए? अपनी सेविंग का यूज़ करके घर खरीदना आइडियल है, लेकिन घर की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए मिडिल क्लास फैमिली को इसे लेने के लिए लोन लेना ही पड़ जाता है। अगर आप घर लेने की सोच रहे हैं तो आपको ऐसी लोकेशन चुनना चाहिए जहाँ पर आपको लगता है कि होम लोन खत्म होने के बाद आपके घर की वैल्यू बढ़ जाएगी। अगर इस तरह की लोकेशन में आपको घर मिल जाए तो आप होम लोन के थ्रू घर परचेज कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, आखिर ये कैलकुलेटेड रिस्क क्या है? हम और आप डेली ऐसे कई सारे डिसीज़न लेते हैं जिसके बारे में हम ज़्यादा अवेयर नहीं रहते हैं। सब्ज़ियाँ खरीदने से लेकर नए कपड़े लेने तक, ये सब हमारे फाइनेंशियल डिसीज़न के अंडर ही आते हैं। जब आपको किसी चीज़ के बारे में पूरी तरह से इंफॉर्मेशन रहती है तो आप इन्फॉर्म्ड डिसीज़न लेते हैं, और जब आप कोई इन्फॉर्म्ड डिसीज़न ले लेते हो तो आपको उस डिसीज़न के आउटकम के बारे में पता होता है और आपको उसमें क्या क्या रिस्क इन्वॉल्व है ये भी अच्छे से मालूम होता है। जब आप इस तरह के डिसीज़न लेते हैं तो इस तरह के डिसीज़न को ही कैलकुलेटेड रिस्क लेना कहते हैं। सातवां क्वेश्चन है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना बेहतर है या फिर शेयर खरीदना बेहतर है? शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए आपको उसकी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि इसमें रिस्क इन्वॉल्व है। और जबकि म्यूचुअल फंड में आपके पैसों को इक्विटी और डेट मार्केट में लगाया जाता है, यानी रिस्क को बैलेंस किया जाता है। शेयर मार्केट में म्यूचुअल फंड के कंपैरिजन में रिस्क और वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहती है। इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि जब तक आपको शेयर मार्केट की प्रॉपर नॉलेज ना हो, तब तक आप म्यूचुअल फंड में ही इन्वेस्ट करें। आठवां क्वेश्चन है, क्या रीस्ट्रक्चरिंग को सारे बैंक एक्सेप्ट करते हैं? रीस्ट्रक्चरिंग के लिए आपको कोई भी बैंक मना नहीं कर सकता है, चाहे वो बैंक गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट। अगर आपकी रीस्ट्रक्चरिंग कंप्लेन कोई बैंक एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो आप बैंकिंग ऑम्बड्समैन में इसकी कंप्लेन कर सकते हैं। रीस्ट्रक्चरिंग से आपको डेट के ट्रैप से निकलने में आसानी होगी। इनकेस आपके ऊपर ज़्यादा डेट है तो आप अपने डेट को ज़रूर रीस्ट्रक्चर कर लें।
नौवां क्वेश्चन है, मेरी कंपनी हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है तो क्या इसके अलावा भी मुझे हेल्थ इंश्योरेंस लेना पड़ेगा? इसका जवाब है हाँ। आपकी कंपनी का हेल्थ इंश्योरेंस तभी तक वैलिड है जब तक आप उस कंपनी के एम्प्लॉई हैं। जिस दिन आप अपनी कंपनी को छोड़ देंगे, उसके बाद से शायद आपका हेल्थ इंश्योरेंस काम ना करे। इसीलिए बेहतर यही है कि आप अलग से किसी इंश्योरेंस कंपनी से अपना हेल्थ इंश्योरेंस ले लें, ताकि आप किसी भी कंपनी में जॉब करें, एटलीस्ट आपका हेल्थ इंश्योरेंस तो वैलिड रहे। दसवां क्वेश्चन है, health insurance and medical insurance में आखिर क्या डिफरेंस है? मेडिकल इंश्योरेंस आपके हॉस्पिटलाइजेशन एक्सपेंसेस को कवर करता है, जबकि हेल्थ इंश्योरेंस में आपको कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिलता है, यानी आपको हॉस्पिटलाइजेशन कवरेज के अलावा पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन चार्ज और एंबुलेंस चार्ज भी कवर किया जाता है। इसलिए यही बेहतर है कि आप हेल्थ इंश्योरेंस लें। तो ये थे वो क्वेश्चन जो अक्सर लोगों के दिमाग में चलते हैं। हम सब कहीं ना कहीं अपने फाइनेंशियल कमिटमेंट से बंधे हुए हैं। Financial Freedom को अचीव करने से पहले हमारा सबसे पहला टारगेट Zero EMI होना चाहिए। देखा जाए तो आज के दौर में यह थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं और कभी ना कभी हमें लोन लेने की जरूरत पड़ ही जाती है। लेकिन हमारी कोशिश यही रहनी चाहिए कि हम इससे जितना ज्यादा खुद को बचा सके उतना ही हमारा फायदा होगा। आपको ज़ीरो परसेंट EMI से Zero EMI का सफर तय करना होगा। यह सफर थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन इस सफर में आपको कई चीजें सीखने को मिल जाएँगी। आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट को सीख जाएँगे, आपके अंदर डिसिप्लिन आ जाएगा, आप सही तरीके से सेविंग करना भी सीख जाएँगे। ये सब करने से पहले आपको अपने डेट के लीकेज को रोकना होगा। अगर आप डेट के लीकेज को नहीं रोकेंगे तो डेट बढ़ता ही जाएगा और आपकी पूरी जिंदगी EMI और डेट चुकाने में ही चली जाएगी। जिन्हें लगता है कि लोन लेकर अपनी जरूरतों को पूरा कर वो अपनी लाइफस्टाइल को बदल सकते हैं, तो वो गलत फहमी में रहते हैं। हमेशा ये ध्यान रखें कि लोन से आपको Financial Freedom नहीं मिलेगी, बल्कि एसेट्स बनाकर ही आप Financial Freedom को अचीव कर पाएँगे। एसेट्स के थ्रू ही आप अपने लिए इनकम जनरेट कर पाएँगे। एसेट्स के थ्रू ही आप अपने लिए अच्छी लाइफस्टाइल क्रिएट कर पाएँगे। अगर आप चाहते हैं कि सही मायने में आपकी लाइफस्टाइल अच्छी हो, तो आप Zero EMI के रास्ते पर चलें, यानी हर हाल में खुद को किसी भी तरह के डेट से बचाकर रखें, क्योंकि डेट डेंजरस होता है और ये इंटरेस्ट को अट्रैक्ट करता जाता है। और जब आपके ऊपर इंटरेस्ट चढ़ता जाता है तो ये इंटरेस्ट आपको कभी भी सोने नहीं देगा। आप लोन लेने से बचें और अगर कोई भी लोन चल रहा है तो उसे जल्द से जल्द खत्म करने की कोशिश करें, क्योंकि लोन फ्री लाइफ मतलब स्ट्रेस फ्री लाइफ। अपने अंदर गुड मनी हैबिट को डेवलप करने की कोशिश करें और इसे डेवलप करने के लिए अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक करते रहें। आप कितना खर्च कर रहे हैं और कहां खर्च कर रहे हैं, आप इसका स्पेशल ध्यान दें। खर्च करने से पहले आप ये जरूर सोचें कि जहां आप खर्च करने जा रहे हैं, क्या उस पर वाकई पैसे खर्च किए जा सकते हैं या उस एक्सपेंस को कुछ दिन के लिए रोका जा सकता है। अगर आपका आंसर पॉजिटिव है तो आप उस एक्सपेंस से बचें।
आप क्रेडिट कार्ड के यूसेज से जितना हो सके उतना बचें। कुछ लोग इमरजेंसी पड़ने पर क्रेडिट कार्ड का यूज़ करने लगते हैं। क्रेडिट कार्ड के यूज़ से बेटर है कि आप अपने लिए इमरजेंसी फंड बनाने की कोशिश करें ताकि कोई इमरजेंसी आने पर आप उस फंड का इस्तेमाल कर सकें। मनी मैनेजमेंट एक आर्ट है और इस आर्ट को आपको सीखना होगा, अपने बच्चों को भी सिखाना होगा और इस आर्ट की आपको प्रैक्टिस भी करनी होगी। मनी मैनेजमेंट एक इंपॉर्टेंट स्किल है और ये हमारी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपने आने वाली जनरेशन को मनी मैनेजमेंट सिखाएँ। हम वो गलती ना करें जो हमसे पहले वाली जनरेशन ने हमारे साथ की थी। फाइनेंस को लेकर हमारे पास जो भी नॉलेज है और एक्सपीरियंस है, उसे हम अपने बच्चों के साथ शेयर करें ताकि आने वाली जनरेशन पूरी तरह से फाइनेंशियली फ्री हो सके और अपनी लाइफ ज़ीरो EMI पर जिए। नमस्कार, कुकू एफएम पर आपने सुनी zero EMI unlock your financial freedom की ऑडियो समरी, जिसे लिखा है रामा पालानीअप्पन ने। कुकू एफएम, सुने जो मन चाहे।